Beats by Dallas, make it hurt.
Hello everyone, welcome to Padhle Eleventies Humanities. I hope यार आप लोग सेफ होगे, अभी भी प्रिकॉशन ले रहे होगे और अपनी फैमिलीज़ का भी ख्याल रख रहे होगे। तो यार आज हम लोग चालू कर रहे होंगे interior of the earth, जो तुम्हारी फंडामेंटल ऑफ फिजिकल geography का चैप्टर थ्री है, ठीक है। और ये तुम्हारे कोर्स में है भाई, ये आ रहा है, तुम्हारे शुरू के पांचों चैप्टर आ रहे हैं इस बुक के। तो यार आज हम लोग interior of the earth cover कर रहे होंगे, तो चलो देखते हैं। यार मेरे बारे में मायने में शिवांश गुप्ता, बाकी तुम देख सकते हो। एंड यार एक चीज़ मेक श्योर करो कि तुम इन प्लेटफॉर्म पे हमसे ज़रूर जुड़े हो, क्योंकि कोई भी अपडेट आ रहा होता है, कोई भी डिस्कशन होता है और तुम्हारा कोई डाउट होता है तो तुम मुझे इन जगह पे पूछ सकते हो, ठीक है। और तुम्हारे लिए जो नोट्स आते हैं, तुम्हारे लिए जो मटेरियल आता है, पढ़ले डॉट इन से तुम डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। और यार एक चीज़ मैं हर लेक्चर के पहले बोलता हूँ, यहाँ पे भी बोलूँगा कि यार लेक्चर इसके तरह मत देखना, इसके तरह देखना, तो तुम बोर भी नहीं होगे, तुम थोड़ा लिख भी लोगे और तुमको चीज़ें समझ भी आ रही होगी। और यार एक कंप्लेन थी कि लेक्चर थोड़ा बोरिंग हो रहा है, मैं अपने हैंड से पूरा ट्राई करूँगा कि ऐसा ना हो, ठीक है। अब यार अपन सिर्फ ट्राई कर सकते हैं, तो मैं अपने हैंड से पूरा दूंगा और कोई भी चीज़ तुमको लगती है तुम मुझे बता सकते हो, ठीक है। तो यार चालू करते हैं। तुम्हारा चैप्टर क्या है? Interior of the earth. तो ये क्वेश्चन तो हमेशा आया होगा ना यार कि अर्थ के अंदर है क्या क्या। अर्थ एकदम बॉल के शेप की है, मतलब एकदम सॉलिड, या फिर तुम्हारी एकदम बॉल अब अलग तरह की आती है, लेकिन मान लो तुम्हारी एकदम सॉलिड बॉल है, एकदम तुम्हारी अंदर से सॉलिड है, उस टाइप की होती है अर्थ, या फिर अंदर से तुम्हारी पूरी खोखली है, दोनों ऑप्शन है। तो यार ये चीज़ हमको पता कैसे चला, हम तो कभी गए नहीं, क्योंकि तुम्हारे अर्थ का जो डायमीटर होता है या रेडियस होता है, रेडियस जो होता है वो सिक्स थाउजेंड किलोमीटर्स के आसपास होता है। तो यार इतना डीप में तुम बताओ, हम लोग गए ही नहीं है आज तक, तो यार कैसे बता दिया हमने कि अर्थ का शेप क्या है, कैसा है अंदर, ठीक है। तो यार आज हम यही सब चीज़ों को जान रहे होंगे। अब उसके बाद कुछ और चीज़ें आती हैं कि वॉल्केनोज रहते हैं तुम्हारे अर्थ में, वो कैसे आए, उनका इरप्शन तुमने देखा होगा कहीं ना कहीं, फोटो वगैरह में, कार्टून्स वगैरह में कहीं देखा होगा, तो वो कैसे आते हैं, क्यों बनते हैं। तो आज हम इन सारे क्वेश्चन से डील कर रहे होंगे, ठीक है। तो यार interior of the earth can be understood only by indirect evidence. अब ऐसा इन्होंने इसलिए भी बोला है कि यार वही सीधी बात, हम इतना अंदर अर्थ के जा ही नहीं सकते, ठीक है। तो सिर्फ एक ही तरीका बचता है कि जो इनडायरेक्ट सोर्सेज, इनडायरेक्ट जितनी भी चीज़ें मिल रही हैं हमको, उस, उससे हम स्टडी करें कि अर्थ क्या है और फिर हम आखिरी में कंक्लूजन निकालें, ठीक है। और इसी बेसिस पे हमने निकाला है। अब ये इनडायरेक्ट सोर्सेज क्या हैं तुमको अभी नहीं समझ आ रहा होगा, तो वेट करो, इसको हम आगे देख रहे होंगे, ठीक है। तुम्हारा ये टॉपिक ही है एक। The configuration of surface of the earth is largely, largely a product of processes operating in the interior of the earth. अब यार तुम्हारे अर्थ के अंदर, जैसे अर्थ के बाहर प्रोसेस होती हैं, जैसे हमने बात की थी तुम्हारी एंडोजेनिक और एक्सोजेनिक फोर्सेस, ठीक है। तो इस तरह तुम्हारी अलग-अलग प्रोसेसेस होती हैं अर्थ के अंदर भी, और इसी की वजह से जो, जो भी तुम शेप देख रहे हो अर्थ का, हमने पिछले चैप्टर में भी इस चीज़ की बात की थी कि जो एंडोजेनिक और एक्सोजेनिक फोर्सेस होती हैं, और इसी ने इवेंचुअली जो अर्थ का भी शेप है उसको अभी बनाया है, ठीक है।
तो यार अगर तुमको फिजियोग्राफी जो मतलब बाहर की जितनी भी चीज़ें हैं, माउंटेन, प्लेन्स, ये सबको समझना है कि ये क्यों है, प्लेट्यू यहाँ पे क्यों है, कैसा है, तो इसके लिए यार तुमको अर्थ के अंदर क्या हुआ, कैसे हुआ, क्या होता है, उसकी एक बेसिक जानकारी होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो यही चीज़ें हम देख रहे होंगे और ये तुम्हारा इंट्रोडक्शन है चैप्टर का, ठीक है। और ह्यूमन लाइफ भी इससे बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस होती है यार इन चीज़ों से, इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि इन फोर्सेस से क्या होता है, लैंड जो लैंड जो तुम्हारा लैंडस्कोप लैंडस्केप है वो कैसे चेंज होता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ों की वजह से तुम्हारा फ़र्क पड़ रहा होता है। तो हम इन चीज़ों को देख रहे होंगे कि क्या होती हैं, कैसे होती हैं, क्यों होती हैं, ठीक है। To understand why the earth shakes and how tsunami waves is generated, it is necessary that we know certain details of the interior of the earth. अब यार भूकंप क्यों आया, सुनामी क्यों आई, इस टाइप के क्वेश्चन तो नॉर्मल है, ठीक है। आती हैं तो क्यों आती हैं, तो इन सबको जानने के लिए यार अर्थ के इंटीरियर क्या हो रहा है ये जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो चलो देखते हैं। प्रीवियस और एक चीज़ आखिरी में ये भी बताया कि तुम्हारे प्रीवियस चैप्टर में तुमने देखा कि अर्थ कैसे फॉर्म हुआ, इससे अलग अलग सोर्सेज थे, और अब ये साइंटिस्ट को कैसे पता चला कि अर्थ के अंदर क्या है, अर्थ के अंदर गर्मी है और ज़्यादा नीचे चला जाता है तो डेंसिटी बढ़ती जाती है। तो इस तरह इन्फॉर्मेशन जो है साइंटिस्ट ने वो कैसे गैदर की, ठीक है। तो ये जो इनडायरेक्ट सोर्सेज, डायरेक्ट सोर्सेज, इनके बेसिस पे साइंटिस्ट ने गैदर की इन्फॉर्मेशन, हमको बताया कि अर्थ की लेयर्स होती हैं, अर्थ के अंदर गर्मी होती है, तो कैसे आई हैं, ये सब चीज़ें हम जान रहे होंगे, ठीक है। तो वही है, पहली बात हमने अभी की कि सोर्सेज ऑफ इन्फॉर्मेशन, तो पहले जान लो कि असली में सोर्सेज हैं क्या ये, ठीक है। तो वही मैंने तुमको अर्थ का ये रेडियस बताया था कि यार इतना ज़्यादा रेडियस है तुम्हारा, सिक्स थाउजेंड किलोमीटर से ज़्यादा रेडियस है, तो यार इतना दूर तक कोई नहीं जा, जा सकता है, तो तुम भी मानोगे। तो यार इस चीज़ को अपन जानेंगे कैसे, तो इसके लिए हम अलग अलग सोर्सेज को देखते हैं जो अर्थ के द्वारा हमको मिलती हैं, कुछ बाहर से मिलती हैं, ठीक है। तो यार हम देखेंगे कि ये interior of the earth कैसे बना है और कुछ जो इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। लास्ट पॉइंट देखो, yet a part of information is obtained from the direct observation and analysis of matter. देखो मोस्ट ऑफ द तो तुम्हारा हमने अपने मन से अनुमान लगाया, ठीक है, कोई गया नहीं है वहाँ तक। कुछ सोर्सेज हमको मिलती हैं फिर भी, जैसे तुम्हारा जो मैग्मा होता है जो ज्वालामुखी से निकलता है वो इंटीरियर से ही आता है अर्थ के, तो इस टाइप से सोर्सेज हो गए। और कुछ हमने वेव्स वगैरह डाली है और मतलब वेव्स वगैरह हम भेजते हैं, वो हम आगे देख रहे होंगे। तो उन सबसे हम पता करते हैं कि जो अर्थ के अंदर का जो मटेरियल है या फिर सरफेस है वो कैसा है, ठीक है। तो देखो पहले हम डायरेक्ट सोर्स की बात कर लेते हैं कि डायरेक्टली हम किन किन मटेरियल से डील करते हैं। तो पहला तो माइनिंग एरिया भाई, तो माइनिंग एरिया में जाते हैं हम लोग। माइनिंग एरिया में तीन से चार मैक्सिमम माइंस गई तुम्हारी तीन से चार किलोमीटर, लेकिन इस तीन से चार किलोमीटर में क्या क्या है, कैसे कैसे है, ये सब हमको पता चलता है माइंस की वजह से। तो एक बेसिक हमको आइडिया लगता है कि ऊपर की लेयर में क्या है, ठीक है। फिर भी इसके तुम्हारे लिमिटेशंस हैं, बहुत ज़्यादा डीप तक जा नहीं सकती, और इस बेसिस पे हमने जितनी इन्फॉर्मेशन निकाल सकती थी वो साइंटिस्ट निकाल भी रहे हैं तुम्हारे, ठीक है। इसको मेनली क्रस्टल पोजीशन, तुम्हारा पहला जो लेयर है वो क्रस्ट होता है, ये तुमको पता होगा। तो जो क्रस्टल जो डिटेल्स हैं, जो क्रस्ट का जो पार्ट्स हैं, वो हमको मेनली इन सब चीज़ों से पता चल रहा होता है, ठीक है।
और तुम्हारे कुछ, अब देखो तीन चार किलोमीटर ही जा पा रहे हैं, तो हम ओशन के अंदर भी खुदाई करते हैं, ठीक है, उसको डीप ओशन ड्रिलिंग प्रोजेक्ट बोलते हैं। और इंटीग्रेटेड ओशन ड्रिलिंग प्रोजेक्ट, ये तुम दो नाम याद रखे होगे क्योंकि तुम्हारा एमसीक्यू पैटर्न है, तो यार इस टाइप से तुमको पूछ सकते हैं, ठीक है। तो हम इस टाइप से जो तुम्हारी वो ड्रिलिंग होती है उसमें तुम्हारी डीपेस्ट अभी तक हुई है बारह किलोमीटर, कहाँ पे, कोला इन आर्कटिक ओशन, ठीक है, तुम ये चीज़ देख रहे होगे। अभी देखो फिर भी हम लोग सिक्स थाउजेंड किलोमीटर की बात कर रहे हैं कि अर्थ का रेडियस इतना है और हम कहाँ तक पहुँचे हैं, बारह किलोमीटर तक। तो यार ऑब्वियसली हम डायरेक्टली सोर्सेज से बहुत ज़्यादा बात नहीं कर पा रहे होंगे, ठीक है, बहुत सारी इनडायरेक्ट सोर्सेज आ रही होंगी, फिर भी हम देखते हैं डायरेक्ट सोर्सेज और क्या क्या हैं, ठीक है। This this and many drilling projects have provided large volume of information through their analysis of material. अब यार तुम्हारी बहुत सारी, इन सब ने भी बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दी है हमको, ठीक है, मेनली क्रस्टल पार्ट के लिए। आगे देखो, दूसरा सोर्स मैंने तुमको बताया वॉल्केनिक इरप्शन, कि जब वॉल्केनो इरप्ट होता है तो उसमें से मैग्मा निकलता है, और मैग्मा होता क्या है, मैग्मा मेनली वही मटेरियल है जो अर्थ के अंदर है, वो बेसिकली गर्म है, जब वो ठंडा होता है तो वो भी रॉक जैसा हो जाता है। तो यार वो जो रॉक बनता है बाद में, ठीक है, उसका अलग अलग नाम होता है, हम बाद में बात कर रहे होंगे, ब्लास्टिक तुम्हारी रॉक्स होती हैं, वो अलग चीज़ हो गई, वो हम बा, आगे बात करेंगे। तो मेनली तुम ये समझो कि यहाँ से हमको जो भी मिलता है मटेरियल, ठीक है, उसको हम लोग क्या करते हैं, लैब में ले जाते हैं, उसमें हम लोग रिसर्च करते हैं, देखते हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ और हो जाती है, क्या कि यार तुम देख तो रहे हो कि तुमने जो देखा तुमको समझ आ गया वो अर्थ के अंदर से है, लेकिन वो कितना अंदर से है तुमको कभी पता नहीं चलेगा। ये तो तुमको ज्वालामुखी दिखा उसके अंदर से निकला, अब तुमको कैसे पता कि वो अर्थ के बारह किलोमीटर में था कि बाईस किलोमीटर में था कि और नीचे था, तुमको कोई आइडिया नहीं रहेगा, ठीक है। इसलिए इसके भी लिमिटेशंस होती हैं ये। अब इसलिए अब हम इनडायरेक्ट सोर्सेज की तरफ बढ़ते हैं। डायरेक्ट सोर्सेज से क्योंकि बहुत ज़्यादा हमको पता नहीं चला, ठीक है, बहुत ज़्यादा डीप में भी गए तो हम लोग पचास किलोमीटर सौ किलोमीटर से ज़्यादा डीप में अभी हम लोग बात नहीं किए हैं, और हमको कहाँ तक जाना है, छः हज़ार किलोमीटर। तो अब देखो ये जर्नी कैसे जाएगी। यार तुमको ये समझ आ गया वही कि मैक्सिमम तुमको इन्फॉर्मेशन इनडायरेक्टली ही देखनी पड़ेगी। और माइनिंग से हमको क्या पता चला, माइनिंग से हमको ये पता चला कि जैसे जैसे नीचे जाएंगे वहाँ टेम्परेचर, प्रेशर, ऐसी चीज़ें जैसे तुम नीचे जाओगे बढ़ती जाएंगी, ठीक है। तो यार ये जब ट्रेंड हमने देखा तो हमने ये लगाया कि नीचे जाते जाते प्रेशर और बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, तो हमने एक बेसिक रेट ऑफ चेंज निकाला। अब देखो तुमको समझ आ रहा है कि एक किलोमीटर में मान लो तुम्हारा दो डिग्री गया, रुको एक परमानेंट पेन लो, ठीक है, मान लो तुम्हारे एक किलोमीटर में, हाँ एक किलोमीटर में तुम्हारे दो डिग्री का फ़र्क पड़ा टेम्परेचर में, दो किलोमीटर में कितना होगा, मान लो दो किलोमीटर का भी हमने पता किया तो उसमें चार डिग्री का हुआ। तो ऐसे हमने एक रेट निकाल लिया कि हर एक किलोमीटर के लिए दो डिग्री का फ़र्क पड़ रहा है। ये मैंने एक बेसिक बताया, कोई एकदम एग्जैक्ट मैंने नहीं बताया, बस तुम्हारे अंडरस्टैंडिंग के लिए किस तरह हम रेट निकाल सकते हैं। तो इस तरह हमने जब रेट निकाल लिया तब हम एकदम नीचे की बात करेंगे। अब तो हमने इस तरह बताया कि जो तुम्हारा अंदर का पार्ट है वो और ज़्यादा गर्म है, ठीक है, उसमें से कुछ लिक्विड पार्ट भी है, आखिरी में जाओ तो लिक्विड की जगह फिर सॉलिड हो जाता है, उससे ज़्यादा गर्म होने के बाद भी।
तो इस टाइप के क्वेश्चन बहुत कंफ्यूजिंग है, थोड़ा रहो, इन चीज़ को हम आगे देख रहे होंगे, ठीक है। तो तुमको इतनी बातें समझ आ रही होंगी, बहुत बेसिक्स थी, ठीक है। Another source of information is meteors. अब देखो यार ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाता है, लेकिन फिर भी ये एक सोर्स होता है। अब देखो मीटियोर्स क्या होते हैं, मीटियोर्स तुम्हारे अर्थ में नहीं पाए जाते, तुम भी जानते हो। मीटियोर्स क्या होते हैं, तुम्हारे बाहर से आके गिरते हैं अर्थ में और इनको हम स्टडी करते हैं। लेकिन यार ये, ये तो अर्थ का पार्ट नहीं है, तो इनको क्यों स्टडी कर रहे हैं हम? इनको स्टडी करने से यार ये पता चलता है। अब देखो ये भी तुम्हारे जब लास्ट चैप्टर तुमने पढ़ा था उसमें देखा था कि सारे जितने भी प्लैनेट्स हैं ऑलमोस्ट सारे एक ही मटेरियल से बने हैं, मतलब आसपास के तो एक ही मटेरियल से बने हैं। तो ये जो मीटियोर्स हैं ये भी उन्हीं मटेरियल से बने हैं। तो जब हम इनको स्टडी कर सकते हैं, इनके इंटीरियर मटेरियल का स्टडी हम कर सकते हैं, तो अर्थ भी इसी तरह बना होगा, रिजेम्बलेंस होगी दोनों में, इसलिए हम मीटियोर को स्टडी करते हैं और निकालते हैं। फिर भी इसका यहाँ पे ये ड्रॉबैक हो जाता है कि वो हमारे अर्थ का पार्ट नहीं है, तो कहीं ना कहीं उसमें चेंजेस दिख जाते हैं कुछ, ठीक है। और कुछ और इनडायरेक्ट सोर्सेज की बात करूँ तो ग्रेविटेशन, मैग्नेटिक फील्ड और सेस्मिक एक्टिविटी, ठीक है। ग्रेविटेशन की वजह से तुम्हारे लैंडफॉर्म में बहुत सारे चेंज होते हैं। मैग्नेटिक फील्ड से हमको ये पता चल जाता है कि कौन सा, आ, कि जो अर्थ में जो मैग्नेटिक मटेरियल्स का डिस्ट्रीब्यूशन है वो कैसा है। और सिस्मिक एक्टिविटी हो सकता है तुम्हारे लिए नया वर्ड हो और तुम्हारा आधा चैप्टर इसी वर्ड को समझने में निकल जाएगा, मतलब इसी से रिलेटेड सारी चीज़ें हैं, तो हम उनकी बात कर रहे होंगे, ठीक है। पहले ग्रेविटेशन देख लो। अब यार देखो तुम्हारी ग्रेविटेशनल फोर्स हर जगह सेम नहीं होती, ठीक है, तुम्हारे अर्थ में अलग अलग जगह होती है। अच्छा तुमको पता है बचपन में पहले तुमको बताया गया था कि पृथ्वी गोल है, उसके बाद दूसरी फोटो बताई गई थी कि तुम्हारी इक्वेटर पे बल्ज आउट है और पोल्स पे तुम्हारी नैरो है, ठीक है, मतलब इस टाइप से कुछ है। अब तुमको मेरा हाथ हो सकता है नहीं, नहीं समझ आ रहा, लेकिन ये फोटो देखो तुमको समझ आ रहा होगा। यहाँ से तुम्हारा इक्वेटर जाता है, यहाँ से, ठीक है, ये तुम्हारे पोल्स होते हैं, ये नॉर्थ पोल, नीचे साउथ पोल। तो देख रहे हो तुम्हारा सेंटर, सेंटर से तुम्हारे जो पोल की दूरी है, है ना, और तुम अगर इक्वेटर की दूरी देखोगे तो इक्वेटर ज़्यादा दूर है, तो जो अर्थ के पास है उसमें ग्रेविटेशनल फोर्स ज़्यादा लगेगी, इसलिए तुम्हारे पोल्स में जो ग्रेविटेशनल जो पुल है वो ज़्यादा होता है, और जो तुम्हारे इक्वेटर साइड है उधर ग्रेविटेशनल पुल कम होता है, ठीक है। मतलब तुम पोल में जाओगे तो तुम्हारा वजन जो है तुमको वो ज़्यादा दिखेगा। अगर यहाँ पे तुम 50 के जी के हो इक्वेट बीच में कहीं पे, तो यहाँ पे मान लो तुम जाओ तो तुम शायद 55 किलो, मतलब एक एवरेज बता रहा हूँ यार, कोई फिक्स अमाउंट नहीं बता रहा हूँ मैं, मान लो 51 के जीज़ के हो, एक किलो बढ़ा लो, ठीक है। और इधर जाओगे तो तुम्हारा मान लो एक किलो और कम हो जाए, तुम यहाँ पे 49 के दिखो, तो इस तरीके से यहाँ पे तुम्हारा ग्रेविटेशनल डिफरेंस आता है। मतलब ग्रेविटेशनल की ग्रेविटेशनल जो फोर्स है वो अलग अलग जगह डिफरेंट है, और तुम्हारे अर्थ में ही हो सकता है तुम्हारे इक्वेटर में ही कुछ जगह पे अलग हो, कुछ जगह पे और अलग हो। ये बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, हो सकता है वहाँ की रॉक्स ऐसी हों, वहाँ पे कुछ और फैक्टर्स हों, ठीक है। तो इस तरह देखो तुम ये यहाँ पे तुम्हारे ग्रेविटेशनल वो दिखाया है तुम्हारा कि किस जगह कैसा है, ठीक है।
इस चीज़ जो, और ये जो डिफरेंस आता है इन, मतलब जो डिफरेंस नहीं आना चाहिए और डिफरेंस आता है, ठीक है, कि मतलब इक्वेटर पे ही अलग अलग हो रहा है तो ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन ये जो आता है इसको बोलते हैं हम लोग ग्रेविटी एनामोली, ठीक है, एनामेली, ठीक है। तो ये वर्ड तुम याद रख रहे होगे, अभी तक मैंने समझाया जितना भी लिखा था। तो इस टाइप से तुम्हारा वेरी कर रहा है, देखो कई जगह पे ज़्यादा है, कई जगह पे कम है, कई जगह पे और बहुत ज़्यादा कम है, ठीक है, तो इस तरह तुम्हारा है। और जो ग्रेविटेशनल एनामोलीज होते हैं ये हमको क्या बताती हैं कि अर्थ के अंदर मटेरियल का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है। जहाँ पे ज़्यादा डेंसिटी होगी वहाँ पे अलग तुम्हारी ग्रेविटी, जहाँ पे कम मटेरियल होगा या फिर डिफरेंट मटेरियल होगा वहाँ की डिफरेंट वो डेंसिटी अलग, ग्रेविटी अलग, ठीक है। तो ये ऐसी चीज़ें हो गई। मैग्नेटिक सर्वे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होते क्योंकि यार सिर्फ ये मैग्नेटिक तुम्हारी जो मैग्नेटिक मटेरियल्स हैं उनके बारे में बता पाते हैं। अब जो मैग्नेट है वो किसको अट्रैक्ट करेगा, या तो तुम्हारे आयरन मतलब कि मेटेलिक बॉडी को, ठीक है, या फिर दूसरी मैग्नेटिक बॉडी को। तो इससे हमको बहुत ज़्यादा, अब कोई रॉक है अगर तो उसके बारे में नहीं बताएगा क्योंकि रॉक मैग्नेटिक नहीं होती, तुम्हारी मैग्नेटाइज नहीं होती है, ठीक है। तो इसलिए लिमिटेड डिस्ट्रीब्यूशन बता पाता है, लेकिन फिर भी बताता है। और फिर आता है तुम्हारा मोस्ट अवेटेड सिस्मिक एक्टिविटी। और ये होता क्या है भाई, तुम्हारा one of the most important source है, क्योंकि अर्थ के अंदर जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं मैक्सिमम हम इसी में पढ़ रहे होते हैं, ठीक है। अब होती क्या है ये, it is defined as the type, frequency and size of earthquake. जो तुम्हारा शेकिंग ऑफ अर्थ होता है, अर्थ जब भी हिलता है उसको अर्थक्वेक बोलते हैं। तो जब भी शेकिंग ऑफ अर्थ होता है तो उससे रिलेटेड कुछ भी होता है, रिलेटेड कुछ भी होता है तो वो तुम्हारा सिस्मिक एक्टिविटी होता है, ठीक है। तो ये चीज़ तुमको पता चल गई।
अब हम देखो, अब हम देख रहे होंगे तुम्हारे अर्थक्वेक को, ठीक है। अर्थक्वेक, इससे रिलेटेड जो वेव्स हैं और जो सिस्मिक एक्टिविटी की हमने बात की थी, हम उनको देख रहे होंगे कि क्या होती हैं, ठीक है। अर्थक्वेक से जब भी रिलेशन आता है तो हम सिस्मिक एक्टिविटी की कहीं ना कहीं बात कर रहे होंगे, ठीक है। तो यार ये जो सिस्मिक एक्टिविटी जो वेव्स होती हैं कंप्लीट पिक्चर प्रोवाइड करती हैं कि अर्थ के अंदर क्या है, ठीक है। मैंने तुमको बताया था चैप्टर के शुरू में कि हम वेव्स के थ्रू देखेंगे कि अर्थ के अंदर क्या फीचर्स हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को हम यहाँ पे समझ रहे होंगे कि क्या होती है। अब यार सिंपल वर्ड्स में एक अर्थक्वेक क्या होता है ये समझ लो। जब भी कोई चीज़ हिलती है, ऐसे अर्थ भी हिलती है तुमको पता है, और जो अर्थ हिलती है तो उसको हम लोग अर्थक्वेक बोलते हैं। तो shaking of earth is called earthquake, ठीक है। और ये एक नेचुरल इवेंट होता है। हाँ, कुछ केसेस में ये अब ह्यूमन मैन मेड भी होता है, ठीक है। जब न्यूक्लियर बॉम्ब वगैरह, हाइड्रोजन बॉम्ब वगैरह फूटते हैं, मतलब उनका एक्सपेरिमेंट किया जाता है, तो उसके वजह से भी तुम्हारे अर्थक्वेक जनरेट हो रहे होते हैं, ठीक है। और यार it is due to the release of energy which generates waves that travel in all direction. अब इससे जो वेव्स जनरेट होती हैं, ठीक है, अर्थक्वेक हुआ तो कुछ एनर्जी रिलीज हुई। अब ये जो एनर्जी रिलीज होती है और इसके थ्रू जो वेव्स जनरेट होती है, एनर्जी किस फॉर्म में रिलीज होती है, तो वेव्स के फॉर्म में रिलीज होती है, ठीक है। एनर्जी कहीं पे भी अलग अलग फॉर्म में रिलीज होती है, कहीं पे हीट, कहीं पे लाइट, तो उस तरह वेव्स के फॉर्म में भी रिलीज हो सकती है। तो जब वाइब्रेशन क्रिएट करती है तो ये जो वाइब्रेशन होते हैं, वाइब्रेशन मतलब वेव्स जनरेट हो रही है, वाइब्रेशन को समझो आसान रहेगा, ठीक है। तो जब वाइब्रेशन होता है तो ये वाली जो एनर्जी है ये रिलीज होती है पूरी अर्थ में, तो यही हमको फील होता है कि हाँ अर्थक्वेक आया था, ठीक है। तो ये भी समझ आ गया क्यों फील होता है। अब यार ये होता क्यों है, तुमको मैंने बताया था कि जो डिफरेंट डिफरेंट प्लेट्स में टूटी हुई हैं, तो जब ये प्लेट्स टकराती हैं एक दूसरे से, एक दूसरे से दूर जाती हैं, तो ये जब होता है एक्टिविटी, तब इसके वजह से मेजर अर्थक्वेक हमारे आ रहे होते हैं, ठीक है। अब कुछ कुछ जगह पे वॉल्केनो भी एक रीज़न होता है, लेकिन उस चीज़ को हम आगे देख रहे होंगे। कुछ जगह पे डैम भी एक रीज़न होता है, मतलब मन में क्यूरियोसिटी बना के रखो, इस चीज़ को हम आगे देख रहे होंगे, ठीक है। तो यार वही चीज़ बताइए तुम्हारी, जब लैंड अलग अलग तरीके से आगे, मतलब एक जब भी दो लैंड, दो तुम्हारी प्लेट्स हैं, ठीक है, इनको जब हम टेक्टोनिक प्लेट्स बोलते हैं ना, मैं प्लेट्स की बात कर रहा हूँ, जो दो प्लेट्स हैं वो दूर जा रही हैं, पास आ रही हैं, इनमें कुछ भी एक्टिविटी हो रही है, तो इन जनरल इन्हीं की वजह से तुम्हारे आते हैं अर्थक्वेक। और ये जो इनके बीच में जो एक्टिविटी होती है इसको सिस्मिक एक्टिविटी बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो नाम लिखे हैं वो तुम्हारे लिए ज़रूरी नहीं है, बस मैंने फोटो डाली है। अब अर्थक्वेक आता कैसे है ये समझो, ठीक है। होता क्या, पहले मैं तुमको थोड़ा सा लाइव भी दिखाने का कोशिश करूँगा। पहले इसको देख लो, ये फोटो को। होता क्या है, जब तुम्हारे दो लैंड्स हैं, ठीक है, तो होता क्या है यार कि जब ये दूर जाते हैं, इन जनरल टेंडेंसी होती है दो प्लेट्स की दूर जाने की, ठीक है, आपस में कम ही टकराते हैं। तो जब ये दूर जा रही होती हैं तो होगा क्या, दूर जाएगी तो तुम्हारी एक दूसरे से जुड़ी रहेगी। तो जब अलग होती हैं तो पहले तो जुड़ी हैं, जब फ्रिक्शन की फोर्स से हट जाती हैं ये, ठीक है, तो ये स्लाइड कर जाती हैं, कुछ भी नहीं समझ आया, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा देखो, मतलब एग्जैक्ट नहीं समझ आएगा, लेकिन मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ तुमको समझ आ जाएगा, ठीक है। इसको मैं तीन दिन से प्लान कर रहा हूँ कि तुमको दिखाना है ये, तो देखो कैसे होता है, ठीक है। यहाँ पे देखना, ये वाले सरफेस में, अब तुम मोबाइल वाला एरिया देख रहे हो, ठीक है, ये तुम्हारा एक सरफेस है, ये तुम्हारा दूसरा सरफेस है, ठीक है। मान के चलो ऐसे एक दूसरे के ऊपर नहीं रखे रहते, बस तुम्हारे समझने के लिए, ठीक है, ये रखी हैं। अब होगा क्या यार, इसमें फ्रिक्शन मतलब कुछ एक्टिविटी की वजह से दूर जाएंगी, ठीक है, तो दूर जाएंगी, ठीक है, ये देखो दूर जा रही, तो पहले फ्रिक्शन की वजह से थोड़ा थोड़ा धीरे जाएंगी। अब ये चीज़ जब ओवरकम हो जाएगी फ्रिक्शन के, तो ये अपने आप गिर जाएगी, और ठीक है, और यहाँ पे कैसे गिरी, प्रेशर से। ये बहुत छोटा ऑब्जेक्ट है इसलिए तुमको उतना समझ नहीं आया, लेकिन जब तुम्हारी सोचो इतनी बड़ी प्लेट ऐसे गिर रही होगी तो उससे कितने बड़े वाइब्रेशन होंगे। इससे क्या हुआ, ये तो बहुत छोटी थी तो बस ये आवाज़ करेगी छोटी सी, ठीक है। तो इस तरह जब बहुत बड़ी प्लेट गिरती है तो वो आवाज़ के साथ साथ वाइब्रेशन भी करते हैं, आवाज़ तो नहीं, मेनली वाइब्रेशन ही करते हैं, ठीक है। तो जब वो वाइब्रेशंस होते हैं तो वो तुमको अर्थक्वेक समझ आती है। अर्थक्वेक कैसे आया तुमको ये समझ आया। अब यहाँ पे देखो इस चीज़ को रिलेट करना जो मैंने बताई, ठीक है, अब थोड़ा सा समझ आएगा तुमको। वाइब्रेशन होगा, ठीक है, किन के बीच में होगा, ये जो प्लेट्स है, ठीक है, एक प्लेट ये था अपना, एक प्लेट ये, अब इसका साइज बहुत छोटा था लेकिन तुम समझो यहाँ पे दो प्लेट्स हैं, ठीक है, एक दूसरे से अलग हो रही हैं, इनकी टेंडेंसी है दूर जाने की, ठीक है, ये मान लो। तो जब दूर जा रही हैं तो पहले तो फ्रिक्शन फोर्स है इनके बीच में, इनको जकड़ा है, ठीक है, इनके बीच में फ्रिक्शन फोर्स है, लेकिन ये जब फ्रिक्शन फोर्स ओवरकम हो जाएगा तो ये अपने आप ऐसे स्लाइड कर जाएगी, ठीक है, जैसे मैंने तुमको रबर उससे दिखाया, रबर से, तो इस तरह ये स्लाइड कर जाती है। और जब स्लाइड करती है तो धम से नीचे जाएगी, और जब इस तरह धम से नीचे जाएगी तो क्या होगा, ये जैसे तुमको दिख रही है ये वेव्स है ना, ये ऐसे दिख रही है तुमको, ये ये इस तरह वेव्स जनरेट होंगी, और ये वेव्स जब जनरेट होती हैं तो यही तुमको सेंसेशन मिलता है अर्थक्वेक का, ठीक है।
इसमें कुछ टर्मिनोलॉजी टर्मिनोलॉजी होती है उनकी हम बात कर रहे होंगे। तो यार ये वही चीज़ है, तुम पढ़ लेना। मैंने तुमको वही चीज़ पूरी एक्सप्लेन की कि होता क्या है। हाँ इनके बीच में जो गैप रहता है उसको फॉल्ट बोलते हैं। मैं एक एक चीज़ बता देता हूँ, देखो इनके बीच में जो गैप रहता है उसको फॉल्ट बोलते हैं। अर्थक्वेक का जो सेंटर रहता है, जहाँ मतलब जहाँ से मेन ओरिजिन ओरिजिन होता है अर्थक्वेक का, ठीक है, उसको फोकस या हाइपो सेंटर बोलते हैं। मैं आगे दिखा रहा हूँ तुमको, ठीक है। और इसके ऊपर जस्ट जो लैंड रहता है परपेंडिकुलर, ठीक है, जो परपेंडिकुलर लैंड रहता है उसको उसको एपी सेंटर बोलते हैं। ये जो तुम्हारा बीच में जो गैप जो रहता है इसको फॉल्ट बोल रहे होते हैं। ये तुम्हारी दो प्लेट्स रहती हैं और ये जो वेव फ्रंट्स होते हैं, ये जो वेव्स निकल रही हैं इनको वेव फ्रंट्स बोलते हैं, ठीक है। तो इस तरह तुमको सारे टर्म्स पता चल गई। तो ये देखो तुम्हारा फोकस या उसको हाइपो सेंटर बोलते हैं जहाँ से जनरेट होती है, ठीक है। अब वेव्स ट्रेवल करती हैं डिफरेंट डायरेक्शन में तुम्हारे सरफेस में, पहले बॉडी में करती हैं फिर सरफेस में भी करती हैं, हम दोनों को देख रहे होंगे। इसको हम एपी सेंटर बोलते हैं तुम्हारे, किसको, जब तुम्हारा परपेंडिकुलर जो ये रहता है, मतलब हाइपो सेंटर के जस्ट परपेंडिकुलर जो रहता है, मतलब अर्थ के ऊपर जहाँ पे सबसे ज़्यादा फील हुआ तुम्हारा अर्थक्वेक, ठीक है, इसको ऐसे भी समझ सकते हो, तो वो तुम्हारा एपी सेंटर हो जाता है, ठीक है। और हाँ वही मतलब वही चीज़ बताया तुम्हारा एपी सेंटर क्या होता है। अब अर्थक्वेक वेव्स जो रहती हैं, अर्थक्वेक हो गया उसके बाद क्या निकलेंगी, उससे वेव्स निकलेंगी, ठीक है। ये जो तुमको दिख रही हैं, ये जो वेव, इनको वेव फ्रंट्स बोलते हैं, तो जो वेव्स दिख रही हैं इनको देखो, अब ये भी काफ़ी अलग अलग टाइप की होती हैं, ठीक है। तो यार तुम्हारे अर्थक्वेक कहाँ पे होता है, तुम्हारे लिथोस्फीयर में होता है, ठीक है। तो ये चीज़ तुमको पता चल गई। और लिथोस्फीयर कहाँ तक होता है, तो तुम्हारी जो अर्थ है, ठीक है, उसमें 200 किलोमीटर तक, ऐसे तुम रेडियस नापोगे तो 200 किलोमीटर तक तुम्हारा लिथोस्फीयर रहता है। अब इस चीज़ को हम आखिरी में भी समझ रहे होंगे, लेयर्स ऑफ अर्थ तुम्हारा एक टॉपिक है इसमें, ठीक है। तो ये तुम्हारे 200 किलोमीटर तक रहता है लिथोस्फीयर। और एक चीज़ और, मतलब ये तो हमने बेसिक जान लिया कि अर्थक्वेक कहाँ तक रहता है, लेकिन अर्थक्वेक हम नापते कैसे हैं ये भी डाउट आएगा। अर्थक्वेक हो गया ठीक है, लेकिन हर बार हर बार थोड़ी ना होगा कि हमारी ज़मीन हिल रही है या फिर घर गिर रहा है, मतलब होना भी नहीं चाहिए, लेकिन हाँ होता है। तो यार हर बार कैसे पता चलेगा कि अर्थक्वेक आ रहा है? हर बार तो हम देखेंगे नहीं कि घर, घर के बर्तन हिल रहे हैं कि टेबल हिल रहा है। तो यार इसके लिए एक इंस्ट्रूमेंट होता है जो तुम्हारे सेंसिटिव, जो मतलब बहुत कम तीव्रता के या फिर बहुत कम हार्म करने वाले जो ग्राफ रहते हैं, जिनका जो बहुत ज़्यादा कम डेंस रहते हैं, या फिर इस टाइप से बोलना चाहिए, ठीक है। तो उनको रिकॉर्ड करता है तुम्हारा इंस्ट्रूमेंट, मतलब अर्थक्वेक को रिकॉर्ड करता है तुम्हारा इंस्ट्रूमेंट, जिसको बोलते हैं हम सिस्मोग्राफ। और ये चीज़ तुम लिख रहे होगे इस पेज में क्या क्या लिखना है कि तुम्हारे मैक्सिमम अर्थ, वो जो अर्थक्वेक होते हैं वो लिथोस्फीयर में होते हैं, ठीक है। तुम्हारे एमसीक्यू के पर्सपेक्टिव से अर्थ जो तुम्हारे लिथोस्फीयर है उसकी डेप्थ 200 किलोमीटर रहती है, और तुम्हारे अर्थक्वेक किस में नापते हैं, तो सिस्मोग्राफ में नापते हैं, ठीक है। अब जब तुम्हारे अर्थ, देखो ये सिस्मोग्राफ दिखा तुमको, अब ऐसा ऐसा दिख रहा है कुछ, है ना। तो अब यही रीडिंग होती है, जो तुम्हारा कांटा होता है ये ऐसे स्टेप, ये एक पार्ट इसका स्टेबल रहता है, एक पार्ट जब अर्थक्वेक आता है तो हिलता है, ठीक है। तो जो लिख, जो कांटे वाला पार्ट है वो हिलता है। अब वो हिलेगा तो वो ऐसे ऐसे लाइन बनाएगा, ठीक है, जहाँ पे कम हिल रहा है वहाँ पे ऐसे, जहाँ ज़्यादा हिल रहा है वहाँ ऐसे, ठीक है, फिर जहाँ कम हिल रहा है ऐसे, तो इस तरह लाइन बनाएगा। तो यही लाइन के बेसिस पे हम बताते हैं कि क्या स्केल है तुम्हारे अर्थक्वेक की, कितना ज़्यादा मतलब हार्मफुल था अर्थक्वेक या कितना कम हार्मफुल था, ठीक है। तो ये वेव्स आती हैं। तो अर्थक्वेक का जो पैटर्न आता है वेव्स का कुछ ऐसा रहता है, ठीक है। सबसे पहले एक छोटी सी वेव्स आएंगी जिनको हम बोलते हैं पी वेव्स, उसके बाद कुछ टाइम बाद फिर दूसरी वेव्स आएंगी, ये थोड़ा देर बाद पहुंचती हैं, मतलब ये धीरे चलती हैं, तो ये एस वेव्स होती हैं, ठीक है। ये यहाँ पे मैं एक और चीज़ बता दिया कि पी वेव्स फास्ट चलती हैं, एस वेव्स धीरे चलती हैं, और ये दोनों तुम्हारी बॉडी के अंदर चल रही होती हैं। जो अर्थ है, मान लो ये पूरी अर्थ है, ठीक है, तो अर्थ की बॉडी के अंदर, अब तुम्हारी अर्थ देखो, मैंने तुमको बताया कि अर्थक्वेक का धमाका कहाँ होता है, अर्थक्वेक का धमाका अर्थ के नीचे होता है, ठीक है। तो ऊपर कुछ वेव्स ऐसी भी रहती हैं जो नीचे ही रह जाती हैं और उनके वजह से कुछ वेव्स ऊपर आती हैं। नहीं समझ आया? कोई बात नहीं, ठीक है, हम पूरा क्लियर करेंगे। तुम अभी इतना बस समझो कि तीन टाइप्स के वेव्स आती हैं, ठीक है। पहले पी वेव, एस वेव, उसके कुछ टाइम बाद आती हैं सरफेस वेव, सरफेस वेव्स। और इसको देख के क्या समझ आ रहा है, सरफेस वेव्स का जो एम्पलीट्यूड है वो काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। देखो ये छोटी सी ही है, छोटी मतलब ऐसे इतनी लंबी है उससे मतलब नहीं है, इसका जो ये, ये वाला जो लेंथ है, ठीक है, ये काफ़ी बड़ा है, और इसका ये देखो इसका कितना छोटा है, इसका भी छोटा है। इससे ये समझ आता है कि जो सरफेस वेव होती हैं ये सबसे ज़्यादा हार्मफुल होती हैं, सबसे ज़्यादा जो नुकसान होता है वो इनकी वजह से होता है, ठीक है। तो मैंने काफ़ी चीज़ें बता दी। अब जो वेव्स होती हैं वो दो टाइप की होती हैं, ये भी जान लो, बॉडी वेव्स, सरफेस वेव्स। जो बॉडी वेव के टाइप्स होते हैं वो पी और एस होते हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी, ठीक है। तो अब ये सिर्फ टर्मिनोलॉजी से इसको मैं क्या ही समझाऊँ। अब होती, अब बॉडी वेव होती क्या है थोड़ा सा देख लो, ठीक है, थोड़ा सा बोरिंग हो सकता है लेकिन देखो फिर आगे इंटरेस्टिंग रहेगा। यहाँ पे तुम्हारा मान लो अर्थक्वेक हुआ, ठीक है, तो यहाँ से क्या होंगी, वेव्स जनरेट होंगी। तो जो बॉडी के अंदर जो वेव्स ट्रेवल कर रही हैं ये तुम्हारी बॉडी वेव्स, और इनकी वजह से तुम्हारे सरफेस में जो वेव्स आती हैं, ठीक है, ये होती हैं सरफेस वेव, ठीक है। मान लो ये तुम्हारा अर्थ का जो तुम्हारी बाउंड्री है, ठीक है, ये तुम्हारा अर्थ है ऐसे, ठीक है, बस इमेजिन करो, बहुत ज़्यादा तुमको थोड़ा बहुत समझ आ रहा होगा, ठीक है। अब यहाँ पे मान लो तुम्हारा इस पॉइंट पे तुम्हारा ये तुम्हारा फोकस या हाइपोसेंटर है, ठीक है, यहाँ से वेव्स आएंगी, वेव्स आके ऊपर टकराएंगी, ठीक है, ऊपर टकराएंगी तो ये तुम्हारी एस और पी वेव्स ऐसे टकराती हैं सरफेस पे, ठीक है, बॉडी वेव्स जो हैं वो सरफेस पे टकराएंगी। अब देखो सरफेस पे टकराई, यहाँ हुआ वाइब्रेशन, तुमको उतना नहीं दिखा, यहाँ भी ऐसे वाइब्रेशन होगा, तो यहाँ पे जो वाइब्रेशन जनरेट होते हैं सरफेस पे, ये तुम्हारे सरफेस वेव्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ तुम्हारा भूकंप आया, भूकंप आया, वेव्स जनरेट हुई, ऊपर टकराई, भम, तुम्हारे सरफेस पे, जो तुम्हारा ये अर्थ का सरफेस है, टकराएंगी, तो इसकी वजह से एक अलग सेट ऑफ वेव्स जनरेट होती हैं, ठीक है। सबसे पहले क्या हुआ, एस वेव्स पी वेव्स आई, तुम्हारे सरफेस पे टकराई, ठीक है। दूसरा स्टेप क्या हुआ, तुम्हारी जो सरफेस पे टकराई उसकी वजह से एक other set of waves generate हुई, तो ये जो other set of waves generate हुई ये होती हैं तुम्हारी सरफेस वेव्स। अगर नहीं समझ आया फिर से रिवाइंड करके देखो, मैंने पूरा ट्राई किया है कि तुमको एक एक चीज़ समझ आ रही हो, ठीक है। अब यार हल्का सा बोरिंग हो सकता है क्योंकि टर्मिनोलॉजी है तो उनको समझने में थोड़ा थोड़ा सा वो बोर हो जाते हैं, लेकिन I trying my level best कि तुमको ये चीज़ें समझ आए, ठीक है। और यार यहाँ तक पहुँच गए हो तो वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, और तुम्हारा कोई Humanities का दोस्त है या फिर कोई geography का इंथुजियास्ट है तो उसको ज़रूर फॉरवर्ड करना वीडियो, ठीक है। और यही हमारे लिए सबसे अच्छा, तो अगर तुम हमको मोटिवेट करना चाहते हो तो ये सबसे अच्छा तरीका होता है, ठीक है। आगे देखो, अब यही बताया अर्थक्वेक वेव्स तुम्हारी दो टाइप्स की होती हैं, body wave, surface wave. Body wave क्या होती हैं, जो बॉडी के अंदर ट्रेवल करती हैं, ठीक है, तुम्हारे फोकस से जनरेट होती हैं और बॉडी के अंदर ट्रेवल करती हैं अर्थ के। और इन बॉडी, ये जब बॉडी वेव्स तुम्हारे सरफेस से टकराती हैं तो उसकी वजह से एक another set of waves generate होती है। मैंने बताया था बॉडी वेव्स आएंगी, टकराएंगी, और यहाँ पे जो तुम्हारा सरफेस है यहाँ पे एक another set of waves generate होंगी। तो जो अनदर सेट ऑफ वेव्स हैं ये तुम्हारी सरफेस वेव्स हैं। तो अब इसको यही डेफिनेशन लिखी हुई है, तुम पढ़ सकते हो, ठीक है। अब कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं, अब वेव्स हैं लेकिन ये जो अर्थक्वेक वेव्स होती हैं इनकी कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो तुमको जाननी चाहिए, ठीक है। तो प्रॉपर्टीज़ ऑफ अर्थक्वेक वेव्स देख लो। इनकी वेलोसिटी कैसी रहती है, तुम्हारी वेलोसिटी इनकी चेंज होती है किसके साथ साथ, डेंसिटी के साथ साथ। तो मटेरियल ज़्यादा डेंस रहेगा तो उसमें और ज़्यादा अच्छे से ट्रेवल कर पाएंगी, ठीक है। इसको तुम ऐसे रिलेट कर सकते हो कि जब भूकंप आता है, आ, अपने इंडिया में तो नहीं आता उतना, मतलब इंडिया में उतना ज़्यादा रिलेवेंट नहीं है ये चीज़, कुछ जगह पे आता है, सब जगह नहीं आता, लेकिन यार जहाँ पे आता रहता है वहाँ पे बहुत ज़्यादा लोगों को समझ आएगा कि जब पानी के आसपास कोई जगह पे आता है तो पानी में, मान लो समुद्र में, उसका जो अर्थक्वेक का जो रिएक्शन है, मतलब अर्थक्वेक का फील, अर्थक्वेक तुमको समुद्र में उतना फील नहीं होगा क्योंकि यहाँ पानी है, कम डेंस हो जाता है, तो यहाँ पे जो मोशन हो जाता है तुम्हारे वेव्स का वो स्लो हो जाता है, और यहाँ तुम ज़मीन पे आओगे तो ज़मीन पे तुम्हारा ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने बता दी तुमको, जहाँ पे मटेरियल डेंस रहेगा वहाँ तुम्हारी वेलोसिटी ज़्यादा रहेगी, और जो वेव्स हैं उनका डायरेक्शन भी बदलता है, तुम्हारा डायरेक्शन भी बदलता है। अब देखो एक मटेरियल से दूसरे मटेरियल में जाएगी, ठीक है, तो होगा क्या, आ, ये थोड़ा साइंस का कॉन्सेप्ट है लेकिन तुमको समझना चाहिए। रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन पता है तुमको, रिफ्लेक्शन तो पता होगा सबको, ठीक है। तो मान लो कोई ऐसा पार्टिकल है जहाँ से रिफ्लेक्ट हो गई वेव्स, ठीक है, अब वो कैसा पार्टिकल है तुमको वो नहीं जानना अभी। एक ऐसे मान लो कोई सरफेस है, ठीक है, अब इसमें कोई वेव आई, ऐसे टकराई और वापस चली गई, ठीक है, तो यहाँ से तुम्हारी टकराती है और यहाँ वापस चली जाती है। तो इस टाइप से अगर होता है तो ये रिफ्लेक्शन, तो वेव रिफ्लेक्ट भी करती है, अपना डायरेक्शन चेंज करती है और रिफ्रैक्ट भी करती है। रिफ्रैक्ट क्या होता है, दसवीं का साइंस का कॉन्सेप्ट है, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, लेकिन अगर तुम Humanities वाले हो तो थोड़ा हो सकता है समझने में दिक्कत हो, तो जिसको दिक्कत हो रही है यार देख लो। इस टाइप से दिखता है तुम्हारा, मतलब तुमने ये पढ़ा होगा कि पेंसिल जब पानी में देखो तो अलग दिखती है, यहाँ देखो तो अलग दिखती है। तो पानी की डेंसिटी अलग होने की वजह से उसका जो लाइट का जो डायरेक्शन है वो बदल जाता है, ठीक है। तो जब भी अलग डेंसिटी में जाती हैं तो चेंज, चेंज कर लेती है अपना डायरेक्शन, बस इतना जानो, ठीक है, वेव्स। तो ये तुम्हारा हो जाता है रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन, ठीक है।
तो ये समझ आया होगा। अब बॉडी वेव्स हमने देखा, तुम्हारी एस, हाँ तुम्हारी बॉडी वेव्स होती हैं, तो बॉडी वेव्स के दो टाइप होते हैं, मैंने तुमको बताया, कौन सी, एस टाइप और पी टाइप, ठीक है। तो अब ये एस टाइप वेव्स पहले तुमको पता है सबसे पहले कौन सी आती है, पी टाइप, ठीक है। तो पी टाइप क्या होती है तुम्हारी, एक्सटेंड और कंप्रेस होती है, ठीक है। अगर ये तुमको मेरे हाथ से नहीं समझ आ रहा, मैंने आगे एक बहुत अच्छी फोटो डाल के रखी है, फिर भी ट्राई करना, ठीक है। एक, एक सिंगल मटेरियल रहता है, वो कंप्रेस होता है, फिर ये तुम्हारा इधर ऑप्रेस होता है, कंप्रेस, ठीक है, फिर एलिवेट, अब जो भी तुम बोलना चाहो, ठीक है। तो इस टाइप से होता है। कुछ जगह पे इसलिए डेंसिटी ये बहुत ज़्यादा रहती है, कुछ जगह पे कम रहती है, ठीक है। तो ये देखो, ये वाला एरिया और ये वाला एरिया, ये वाला, हाँ, ये तुम्हारा हाई डेंसिटी है, और ये वाला एरिया और ये वाला एरिया तुम्हारा लो डेंसिटी है। अब ये चीज़ यहाँ पे उतना शायद नहीं समझ आए। एस वेव्स कैसी चलती हैं? एस वेव्स तुम्हारी ऐसे ऐसे चलती हैं, ठीक है, ऐसे ऐसे, ऐसे ऐसे भी नहीं, तुम्हारी ऐसे ऐसे सरफेस के, ठीक है। ये तुम्हारा अर्थ का सरफेस है, तो ऐसे ऐसे अंदर चल रही होती हैं, ठीक है। तुमको समझ आ रहा होगा थोड़ा बहुत, मतलब मेरे हाथ से अब मैं कितना ही समझाऊँ, ठीक है। तो इसको मैं आगे दिखा रहा हूँ। पी वेव्स नहीं समझ आ रहा तो इसको फोटो से देखना, थोड़ा सा इमेजिन करना। मान लो एक लंबी लाइन है इस टाइप से, ठीक है। ये तुम्हारे बहुत सारे फेमस, जो बहुत एक बहुत फेमस टीचर है geography के, उन, उनका एग्जाम्पल है ये। अब होता है क्या, देखो तुम्हारी इस टाइप से लाइन रहती है, ठीक है। अब मान लो लाइन को किसी ने धक्का दिया तो क्या होगा, सब ऐसे आगे चले जाएंगे, आगे चले जाएंगे, ठीक है। तो ये बंदा ये जो यहाँ खड़ा है, सब आगे आगे दबते दबते यहाँ पहुँच जाएगा कहीं पे, तो ऐसे दब जाएंगे। फिर आगे वाले को गुस्सा आएगा, फिर आगे वाला धक्का देगा, तो वापस इन लोग ऐसे चौड़े हो जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह लाइन बड़ी होगी, छोटी होगी, बड़ी होगी, छोटी होगी, ऐसे क्लास में भी होता है, पीछे वाले धक्का देता है, फिर आगे वाले के पास पहुँचता है तो फिर वो आगे वाला धक्का देता है, तो जो ऐसे भीड़ आई होगी फिर आगे वाला धकेलेगा तो फिर पीछे चले जाएगी, फिर लंबी हो जाएगी लाइन, फिर धक्का आएगा तो फिर छोटी हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह तुम्हारे कंप्रेशन होता है, फिर एलिवेशन होता है, ठीक है। तो पी वेव तुम्हारी ऐसे ऐसे चलती है। अब अगर इसके बीच पे मटेरियल है, एक इमेजिन करो मेरे हाथ, दोनों हाथ के बीच में एक मटेरियल है, ठीक है। तो ऐसे कंप्रेस होगा, फिर ऐसे एलिवेट होगा, कंप्रेस होगा, एलिवेट होगा, तो इस तरह होगा तुम्हारा पी वेव्स चलती हैं, ठीक है। एस वेव्स ऐसे ऐसे चलती हैं, मैंने तुमको बता दिया, ठीक है। अब पी वेव्स की क्या कुछ मतलब प्रॉपर्टीज़ देख लो, ये तेज़ जाती हैं एस वेव्स से, तुमको बता दिया मैंने। इनको प्राइमरी वेव्स बोला जाता है, ठीक है। ये चीज़ें तुम नोट कर रहे होगे, इसलिए मैंने हाईलाइट भी कर दिया है। ये तुम्हारे साउंड वेव की सिमिलर होती हैं। इससे हमको फ़ायदा क्या है, इससे ये पता चलता है कि मतलब ये इससे चलती हैं इसलिए ये साउंड जैसी हैं। ये गैस से भी पास हो जाती हैं, तुम्हारे लिक्विड में भी ट्रेवल कर सकती हैं, तुम्हारे सॉलिड में भी ट्रेवल कर सकती हैं, मतलब ये तीनों मटेरियल से ट्रेवल कर सकती हैं, इसीलिए साउंड वेव जैसी हैं, ठीक है। तुमको ये समझ आया। एस वेव क्या होती हैं, ये तुम्हारे बाद में पहुंचती हैं, स्लो होती हैं तुम्हारे पी वेव से, ठीक है। इनको सेकेंडरी वेव बोलते हैं। ये तुम्हारे इसमें एक बहुत खास बात है कि ये सिर्फ सॉलिड के थ्रू चल सकती हैं। अब इससे क्या फ़ायदा, तुम थोड़ा सा दिमाग लगाओ, हमको ये पता है कि अर्थ के अंदर कोई, कोई तो एक लेयर है जो मतलब लिक्विड स्टेट में है। अब जो लावा है तुमको दिख ही रहा है, वो मॉल्टन स्टेट में है, लिक्विड स्टेट में है, ठीक है। तो अर्थ के अंदर एक लेयर है जो लिक्विड स्टेट में है, अब उसके आगे हम बात कर रहे होंगे, ठीक है। तुम्हारा आउटर कोर होता है, वैसे मतलब मैं बता देता हूँ।
तो वो लिक्विड है। तो हमको कैसे पता चला यार कि वो लिक्विड है? तो यही इसी तरीके से जब सेकेंडरी वेव्स पास हुई उस जगह से तो वो आगे गई ही नहीं। मतलब अर्थ के दूसरे कोने पे, मान लो ये तुम्हारा अर्थ का कोना, इस ये अर्थ है, ठीक है, हाँ ये तुम्हारा अर्थ है। तो अब मान लो यहाँ से वेव्स जनरेट हुई, ठीक है, ये तुम्हारा कोर है, ये वाला कोर है। तो इनको वेव्स को क्या करना चाहिए था, वेव्स को ऐसे ट्रेवल करना चाहिए था तुम्हारे, ठीक है, और ट्रेवल करते करते इस कोने पे पहुंचना चाहिए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। होता क्या है, होता है वो यहाँ तक जाती हैं और उसके बाद गायब हो जाती हैं। यहाँ पे ऐसे जाएंगी, यहाँ पे ऐसे जाएंगी, यहाँ पे जाएंगी, लेकिन बीच वाले पार्ट में नहीं गई। अब बीच वाले पार्ट में क्यों नहीं गई भाई साहब? अब, अब देखो क्यों नहीं जाएंगी। अब ये वाली जो वेव्स हैं तुम्हारी एस वेव्स, ये सिर्फ सॉलिड से चलती हैं, तो यहाँ नहीं गई तो हमको ये पता चला कि जो बीच का पार्ट है ये सॉलिड तो नहीं है, मतलब ये बीच वाला जो पार्ट है यहाँ सॉलिड नहीं है, तो मोस्ट प्रोबेबली लिक्विड ही होगा, ठीक है। तो हमको ये एक मतलब बहुत सारे और फैक्ट्स होते हैं, हम तुम्हारे लेवल के हिसाब से हमको यहाँ पे इस तरह ये पता चल जाता है कि ये लिक्विड है ये वाला पार्ट, ठीक है। तो ये तुम्हारा एस वेव इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये साइंटिस्ट को हेल्प करता है अंडरस्टैंड करने के लिए कि अंदर का जो स्ट्रक्चर है वो है कैसा, ठीक है। तो यहाँ से ये समझ आता है। और वेव्स में तुम्हारे रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन, ये भी कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं वेव्स की। तो हमने दो प्रॉपर्टीज़ ये भी होती हैं कि यहाँ पे रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन दोनों हो रहा होता है। रिफ्लेक्शन तुमको पता है, रिफ्लेक्शन मैंने तुमको बताया कि जब दूसरे मट, आ, जब एक डेंसिटी से दूसरे डेंसिटी में जाती है वेव तो अपना डायरेक्शन चेंज कर लेती है, ठीक है, ऐसा कुछ। या फिर बाहर जाएगी तो ऐसा कुछ, मान लो ऐसे जा रही थी, ठीक है, तो ऐसे जाना चाहिए था, लेकिन ऐसे नहीं जाएगी, वो ऐसे जाएगी और ऐसे चले जाएगी, ठीक है। मतलब अलग अलग तरीके होते हैं, density to low density to high जाती है तो अलग होता है, हाई टू लो जाती है तो अलग होता है। अब ये टेंथ का कॉन्सेप्ट है इसलिए मैं दोबारा नहीं जा रहा हूँ इस पर, ठीक है। और इसकी रीडिंग हम सिस्मोग्राफ में देखते हैं, उससे हमको पता चलता है कि क्या वेरिएशन हो रहा है इन चीज़ों पे, ठीक है। अब इसके बाद कौन सी वेव्स बची, सरफेस वेव्स। ये सबसे बाद में आती है, मैंने तुमको बताया था पहले एस और पी तुम्हारी सरफेस पे टकराएंगी। अब जब ये टकराएंगी तो नई वेव्स जनरेट होंगी, तो इनका काम यहाँ पे खत्म हो गया। इसके बाद ये वाली वेव्स चलेंगी, तो सबसे ज़्यादा आखिरी में हमको ये इनकी रिकॉर्डिंग मिलती है, ठीक है, सिस्मोग्राफ पे। और सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होती हैं ये, ठीक है, क्योंकि एस वेव्स पी वेव्स तो तुम्हारी बॉडी के अंदर चलती हैं, तो ये ऊपर के सतह में उतना ज़्यादा कुछ अफेक्ट नहीं करती हैं। लेकिन जब जो तुम्हारी सरफेस वेव है, अच्छा पहले एक डाउट और, तुम्हारा जो एस वेव्स हैं, एस वेव्स, ठीक है, और सरफेस वेव्स, ये दोनों अलग अलग चीज़ हैं। एस वेव्स मतलब ये सेकेंडरी वेव्स है और सरफेस वेव्स तुम्हारी जो बाद में जनरेट हुई, ये तुम्हारी बॉडी वेव्स का टाइप है, एस वेव्स जो है, ठीक है। तुमको ये चीज़ समझ आई होगी। तो ये लास्ट होती है रिपोर्ट करने के लिए, सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होती हैं। और क्यों होती हैं, देखो ये सरफेस के ऊपर ही ऐसे ऐसे, अब देखो तुम्हारा सरफेस है, ठीक है, तुम्हारा ये अर्थ का सरफेस है, तो इसके ऊपर ये ऐसे ऐसे वाइब्रेट हो रही होती हैं, ठीक है। तो जब सरफेस के ऊपर ऐसे ऐसे वाइब्रेट होंगे तो इसके ऊपर जो मटेरियल्स हैं जैसे रॉक्स वगैरह, इनको ये चेंज, इसको डिस्प्लेस करेगी, ठीक है। एक माउंटेन है, मान लो एक माउंटेन रेंज है, तो ऐसे ऐसे चलेगी तो इनको डिस्प्लेस करेगी। और जब ये माउंटेन रेंज हिलती हैं, मतलब तुम सीधे डिस्प्लेस मत मानो, बस तुम इतना मानो कि हिलती हैं, तो जब ये हिलेंगी तो क्या होगा, अर्थक्वेक आएगा। मतलब <laughs> अर्थक्वेक क्यों आएगा, अर्थ हिलती है। तो जब माउंटेन्स ऐसे तुम्हारे वो होंगे तो वही वाला होगा तुम्हारा जो मैंने बताया, फॉल्ट वगैरह डेवलप होंगे। तो जब ऐसा होगा तो तुम्हारी अर्थ हिलेगी, तो अर्थ हिल मेन डिस्ट्रक्शन हो जाएगा, तुम्हारे माउंटेन हिलेंगे, उनके वजह से बिल्डिंग वगैरह, मान लो बिल्डिंग में आ गया, अब यहाँ पे मान लो एक बिल्डिंग है, ठीक है, अब इनमें आएगा तो यार ऑब्वियसली तुम्हारी बिल्डिंग अब इस ऐसी तो बनी नहीं है कि वो उसको तुम ऐसे हिलाओ डुलाओ तो भी वो स्टेबल रहेगी। बिल्डिंग को तुम ऐसे अगर हिलाओगे, ऐसे मटोड़ोगे तो टूट जाएगी ऑब्वियसली, ठीक है। तो इसलिए तुम्हारी यहाँ पे नुकसान होता है अर्थ, ये तुम्हारे सरफेस वेव्स में, ठीक है। अब तो एक बार सारी वेव्स को देख लो, तुम्हारी ये पी वेव है, ठीक है, ये दोनों ऊपर वाली, तो कंप्रेशन एलिवेशन मैंने तुमको बताया था, तो ये देखो ऐसी है, ठीक है, नॉर्मल वेव। उसके बाद क्या होगा तुम्हारा कंप्रेस एलिवेट, कंप्रेस एलिवेट, ठीक है, देखो यहाँ पे तुम्हारा कंप्रेस हुआ इस जगह पे, ठीक है, कंप्रेस होगा तो ये देखो यहाँ पे पास में आ गई यहाँ चीज़ें, ठीक है, और यहाँ एलिवेट हुआ तो यहाँ टूट गई चीज़ें, मतलब ये तुमको बताया है कि ये एलिवेट होती हैं फिर कंप्रेस होती हैं, इस टाइप से तुम्हारी वेव्स होती हैं। एस वेव्स क्या होती हैं, तुम्हारी सरफेस में ऐसे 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 चल रही होती हैं, ऐसे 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 ऐसे, ठीक है। और तुम्हारी सरफेस वेव्स कैसी होती हैं, तो सरफेस वेव्स ऐसे चल रही होती हैं ऊपर नीचे, ठीक है, तुमको तीनों पता चल गया कि कैसे चलते हैं, ठीक है। एस वेव और सरफेस वेव में क्या फ़र्क, एस वेव ऐसे तुम्हारा सरफेस है, सरफेस के नीचे ऐसे चलती हैं, अब ये ऐसे भी चल सकती हैं, ठीक है। और तुम्हारी जो सरफेस वेव्स हैं वो सरफेस के ऊपर ऐसे ऐसे चलती हैं, ठीक है। इसको मैंने ऐसे भी एक्सप्लेन किया, अगर ये तुम्हारा सरफेस है तो जो तुम्हारी एस वेव्स हैं वो ऐसे ऐसे ट्रेवल करेंगी, ठीक है, सरफेस में, सरफेस को ऐसे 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 हिलाते हिलाते, ठीक है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे। इसको क्रस्ट और ट्रॉफ्स भी बोलते हैं, जो हम आगे देख रहे होंगे, ठीक है। तो अब डिफरेंट टाइप ऑफ वेव्स होती हैं, उनका ट्रैवल करने का तरीका अलग अलग होता है। और जब भी ये जाती हैं तो अपने जो आस, अब ये कहीं पे भी वाइब्रेट करेंगी तो उनके आसपास जो मटेरियल है उनको भी वाइब्रेट करेंगी, तो इनके आसपास के जो रॉक्स होते हैं, जो डिफरेंट बॉडीज़ होती हैं जिससे ये पास करती हैं, वो भी वाइब्रेट करती हैं, और मेन इसी वजह से तुम्हारा डिस्ट्रक्शन हो रहा होता है, ठीक है, तुमको ये समझ आएगा। तो अब पी वेव्स की बात की तो यहाँ पे वही चीज़ मैंने जो बताई, स्क्वीजिंग और स्ट्रेचिंग, यहाँ पे थोड़ा वर्ड्स अलग यूज़ किए हैं, ठीक है, और ये ज़्यादा रेलेवेंट है तो इनको यूज़ करना। तो ये तुम्हारे स्क्वीजिंग और ये आ, हाँ स्ट्रेचिंग होती है, तो इसके वजह से तुम्हारी डेंसिटी का डिफरेंस आता है जो हमने शुरू में देखा था। जब स्क्वीज़ होगा है ना तो तुम्हारे सब पास पास में आ जाएंगे, जब स्ट्रेच होगा तो सब दूर दूर चले जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे डेंसिटी डिफरेंस होता है। देखो यहाँ पे सब, यहाँ पे सब नॉर्मल थे, पास पास में थे, जहाँ तुम्हारा स्ट्रेच हुआ वहाँ दूर दूर चले गए, ये एक यहाँ पहुँच गया, और जहाँ पास पास आ गए देखो सब पास पास आ गए, ठीक है। तो ये तुम्हारा इस टाइप से बोल रहा है।
बाकी जो बाकी जो वेव्स हैं तुम्हारी, बाकी जो बाकी जो वेव्स हैं वो तुम्हारे जो डायरेक्शन है उसके हमेशा परपेंडिकुलर चलती हैं, मतलब ऐसे ऐसे चलती हैं, चाहे ऐसे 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 वाइब इस टाइप से वाइब्रेट करती हैं, ठीक है। और इस टाइप से वाइब्रेट करती हैं तो वो क्रस्ट और टॉप्स बनाती हैं। अब ये क्या बला है भाई, जब भी कोई चीज़ तुम्हारी ऐसे ऐसे चल रही है, ठीक है, तो ये नीचे वाले को और ये इस टाइप के जो बनते हैं, ऊपर वाला ट्रॉफ्स, नीचे वाले तुम्हारे क्रेस्ट, ठीक है, तो ये क्रेस्ट और ट्रॉफ्स बनाती है इस तरीके से, ठीक है, हाँ ठीक है। अब एमर्जिंग ऑफ शेडो जोन, अब एक ये टॉपिक भी देखो भाई, शेडो जोन क्या होता है, तुम्हारे लिए एकदम नया चल रहा है टॉपिक, तो हर चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट चल रही है, ठीक है। तो जो जो मैं बोल रहा हूँ हो सकता है थोड़ा बोरिंग हो, <laughs> लेकिन तुम पढ़ना तुमको है तो देखना पड़ेगा, ठीक है। I am trying my level best कि तुमको थोड़ा मज़ा आए पढ़ने में। अब यार होता क्या है, एक कहानी जैसे देखो ना, एक अर्थक्वेक आया, उसके बाद फिर क्या क्या हुआ। अब अर्थक्वेक आया तो हमने देखा वेव्स ट्रेवल कर रही हैं, तो वेव्स को पहुंचना चाहिए हर जगह पे, लेकिन सब जगह नहीं जाती। हमने उसका हमने एस वेव्स का देखा था कि एस वेव्स जो हैं वो तुम्हारे लिक्विड में ट्रेवल नहीं करती हैं, वो सिर्फ सॉलिड में ट्रेवल करती हैं। तो सॉलिड के नीचे वाला जो पार्ट है, मतलब जो लिक्विड वाला पार्ट है, मान लो तुम्हारी अर्थ है, ठीक है, ये तुम्हारा कोर है, अब आउटर कोर तुम्हारा लिक्विड होता है, ये मैंने तुमको बताया। तो यहाँ पे लिक्विड वाला पार्ट है थोड़ा सा, ठीक है, तो यहाँ पे मान लो तुम्हारा अर्थक्वेक जनरेट हुआ इस पॉइंट पे, तो ऐसे ऐसे ट्रेवल करेंगी, ठीक है, तो इसके नीचे जाएंगी क्या, इसके नीचे ऐसे जाना चाहिए था इसको ऐसे ऐसे, लेकिन ये नहीं जाएंगी, ये कहाँ जाएंगी, ऐसे जाएंगी, ऐसे जाएंगी, और ये वाला जो पार्ट है इसके बीच वाला ये वाला जो पार्ट है ये एम्प्टी रहेगा, ठीक है। तो ये जो एम्प्टी वाला पार्ट है जहाँ वेव्स को जाना चाहिए और वो पहुँचती नहीं है, ऐसे जोन को हम क्या बोलते हैं, शेडो जोन बोलते हैं, ठीक है। तो वही चीज़ तुम्हें तुमको लिखी हुई है, तुम पढ़ लेना। Earthquake waves get recorded in seismograph located at far location. However, there exists some, some specific area where the waves are not recorded. मतलब कुछ एरिया में जहाँ वेव नहीं रिकॉर्ड करती हैं उसको हम शेडो जोन बोलते हैं, वही चीज़ है, ठीक है, मैंने तुमको बता दिया। अब पी वेव और एस वेव के लिए अलग अलग शेडो जोन बनते हैं, ठीक है। तो अब कहाँ पे बनते हैं देख लो। मान लो तुम्हारा अर्थक्वेक यहाँ पे जनरेट हुआ, रुको पेन चेंज करने दो, ठीक है, यहाँ पे जनरेट हुआ तुम्हारा अर्थक्वेक, तो होगा क्या, तुम्हारी ऐसे ट्रेवल करेंगी, ठीक है। अब पी वेव क्या होती है तुम्हारे, याद करो, सॉलिड लिक्विड गैस तीनों से पास कर जाती हैं, ठीक है। तो अब तीनों से जब पास कर जाती हैं तो देखो यहाँ यहाँ तो तुम्हारा एक ही टाइप का मटेरियल है, ठीक है, तो यहाँ तो सीधे चल रही हैं। अब क्या होगा, जब डेंसिटी डिफरेंस आएगा तो ये भाई साहब रिफ्लेक्ट और रिफ्रैक्ट करेंगी, ठीक है। यहाँ पे इन जनरल रिफ्रैक्ट करेंगी क्योंकि डेंसिटी डिफरेंस है। रिफ्रैक्ट करेंगी तो इसको कहाँ जाना चाहिए था, ऐसे जाना चाहिए था, ठीक है, लेकिन गई कैसे ये, ऐसे, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे ये वाला जो जोन है जहाँ जाना चाहिए था लेकिन गई नहीं, तो ये तुम्हारा खाली हो जाता है यहाँ, मतलब वेव्स पहुँचती नहीं है अर्थ के इस पार्ट में। तो यहाँ पे जो तुम्हारा जहाँ नहीं पहुँचती उसको क्या बोलते हैं, शेडो जोन। यहाँ यहाँ तो पहुँच जाएंगी, तुमको दिख रहा है, यहाँ से वापस जाएंगी तो ये वापस रिफ्लेक्ट हो जाएंगी जब डेंसिटी चेंज होगा, ठीक है। और जहाँ जहाँ जाना चाहिए था लेकिन नहीं गई, क्यों नहीं गई, डेंसिटी डेंसिटी डिफरेंस की वजह से, ठीक है। तो वो तुम्हारा हो जाएगा कहाँ गया, हाँ शेडो जोन, ठीक है। इस तरह एस वेव में क्या होता है, जैसे तुम्हारी पी वेव सबसे पास कर जाती है, लिक्विड मान लो यहाँ लिक्विड था, मान लो यहाँ लिक्विड था, तो यहाँ, यहाँ से वो पास कर गई क्योंकि वो सबसे पास कर जाती है, लेकिन एस वेव तुम्हारी पास नहीं होगी क्योंकि हमने बात की थी वो पास नहीं करती तुम्हारे लिक्विड से, तुम्हारे बस सॉलिड से पास करती है। तो जहाँ जहाँ सॉलिड है वहाँ तो चली गई, अब यहाँ पे इसको बीच में क्या मिल गया, लिक्विड, तो इसके आगे जाएगी क्या, सीधी सीधी बात है नहीं जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे वो रुक जाएगी और ख़त्म हो जाएगी। और इस तरीके से इतना बड़ा तुम्हारा, मतलब इतना बड़ा पूरा कर्वेचर का तुम्हारा शेडो जोन बनाएगी, ठीक है। तब इसके कुछ डिग्री है, मतलब इन जनरल ये देखा जाता है कि अगर यहाँ पे डेवलप हुआ है तो इससे 103 डिग्री तक दोनों साइड तुम्हारी वेव्स जाएगी, ठीक है। ये वाला, ये, ये जो एंगल है इतना, ये तुम्हारा 103 डिग्री है, ठीक है। तो इतने एरिया तक तुम्हारी वेव्स जाती हैं। उसके बाद फिर जो 142 डिग्री से 103 तक का है, ठीक है, यहाँ पे तुम्हारी वेव्स नहीं पहुँचती दोनों साइड से। फिर यहाँ पे फिर one, one, one forty two से वन फोर्टी टू, मतलब इस साइड से वन फोर्टी टू और इस साइड से वन फोर्टी टू, ठीक है। तो फिर से इस एरिया में वापस पहुँच जाती हैं। तो ये थोड़े लोकेशन है, तो ये तुम नोट कर रहे होगे, ठीक है। कहाँ से कहाँ, स्टार्टिंग से 103, ठीक है, उसके बाद फिर 142 से आगे तक। अब one forty two, one two one forty two तुम नहीं लिखोगे, 142 से आगे तक, ठीक है। तो इतना कवर कर रही होती हैं। और यही चीज़ तुम्हारे शेडो, तुम्हारे एस वेव में क्या होती है, देखो इधर तो 103 डिग्री सेम रहेगा क्योंकि यहाँ पे इधर भी ये सॉलिड पे ट्रेवल कर रही थी, लेकिन इसके बाद क्या फ़र्क पड़ता है, यहाँ पे, यहाँ पे बीच में कोर आ गया, तो कोर में ट्रेवल करेगी क्या ये, कोर में ट्रेवल नहीं करेगी, तुमको भी पता है। तो इसके आगे का पूरा शेडो जोन तो 103 डिग्री तक ही जाती है, तुम इतना भी लिख दो तो पर्याप्त है यहाँ पे, ठीक है। लेकिन तुम डिग्री नोट कर रहे होगे दो से दो, कौन कौन से, 103 और 142, ठीक है। पी वेव्स रिसीव्ड here ये बताया है, not no direct P waves, तो पी वेव्स डायरेक्ट रिसीव नहीं हुई तो ये शेडो जोन बन गया। अब तुम ये भी बताओ, यहाँ पे बस ये लिखा है कि हर, हर अलग अलग अर्थक्वेक के लिए शेडो जोन अलग रहेगा। क्यों अलग रहेगा, ठीक है। यहाँ पे मान लो यहाँ पे अभी जनरेट हुआ, अगर ये यहाँ पे जनरेट होता, ठीक है, तो इसके लिए ऐसी ऐसी वेव्स जाती, कुछ अलग जाती, और यहाँ पे, अ, शेडो जोन कहीं और पे बन रहा होता, ठीक है। यहाँ तो हमने यहाँ इसको रेफरेंस लेके देखा है, अगर इसको यहाँ से रेफरेंस लेके देखते तो यहाँ जाती, यहाँ जाती और यहाँ नहीं जाती, ठीक है। तो इसलिए तुम्हारे अलग अलग वो वेव्स के लिए अलग अलग शेडो जोन रहते हैं, अलग अलग अर्थक्वेक के लिए, ठीक है। और उससे रिलेटेड डेटा दिया है, मतलब तुम पढ़ सकते हो कि एस वेव का जो तुम्हारा शेडो जोन रहता है वो बहुत बड़ा नहीं रहता, फिर भी 40% एक्स तुम्हारा अर्थ को ये कवर कर रहा होता है, ठीक है। और तुम अर्थक्वेक को ड्रॉ कर सकते हो अगर उसका तुमको एपी सेंटर पता हो, क्योंकि तुमको डिग्री वगैरह सब पता चल गए, ठीक है। अब।
अब देखो हम लोग बात कर रहे थे अर्थक्वेक, अर्थक्वेक, तो अर्थक्वेक यार एक ही टाइप का होता है क्या? नहीं भाई, तुम्हारे अर्थक्वेक कई टाइप के होते हैं, और कई टाइप से बोलने का मतलब है कि अलग-अलग रीज़न की वजह से आते हैं, ठीक है। मतलब हमने अभी तक क्या बात की, प्लेट हिलते हैं तुम्हारे, अब ये तुम्हारे खाने वाले प्लेट नहीं, हम टेक्टोनिक प्लेट की बात कर रहे हैं, तो वो हिलते हैं और जब वो हिलते हैं एक दूसरे से टकराते हैं तब तुम्हारा भूकंप आता है। लेकिन वही एक रीज़न नहीं होता, तुम्हारे और भी रीज़न होते हैं, ठीक है। पहला रीज़न तो तुमको भी पता है तुम्हारे, और ये मोस्ट कॉमन है, ठीक है। तो इनको टेक्टोनिक अर्थक्वेक कहते हैं। तुम्हारी जब प्लेट्स हिलते हैं उनकी वजह से जब आता है अर्थक्वेक, तो ये हो गया तुम्हारा, अ, टेक्टोनिक अर्थक्वेक, ठीक है। अब ये तुम्हारा उससे भी हो सकता है जब स्लाइड, जो तुम्हारे रॉक्स हैं वो स्लाइड कर जाएँ एक दूसरे के ऊपर, ठीक है, अलॉन्ग अ फॉल्ट प्लेन। तो अब ये फॉल्ट क्या होता है, ठीक है, तुम्हारे रॉक्स कैसे कोलैप्स करते हैं, हम यहाँ ये सारी बात कर चुके हैं। फोकस क्या होता है, इसके जस्ट ऊपर एपिसेंटर होता है, ठीक है। और क्या रीज़न होते हैं तुम्हारा वॉल्केनिक अर्थक्वेक, और ये तुम्हारे जो वॉल्केनिक, अ, एरियाज हैं, एक्टिव वॉल्केनिक एरियाज, वहीं पे कन्फाइंड रहता है। अब होता क्या है, तुम्हारा वॉल्केनो प्रेशर से फूटता है। अब लावा तुम्हारा बहुत हैवी होता है, ठीक है, और वो ग्रेविटी के अगेंस्ट पुश करके आ रहा है अपने आप को, तो ये जब आता है ना ऊपर तो बहुत ज़्यादा उससे आता है ये, और जब ये तुम्हारा आ-, निकलता है तो ब्लास्ट होता है। ज़रूरी नहीं हर बार ब्लास्ट हो, लेकिन जब ब्लास्ट होता है तुम्हारा तो उसकी वजह से भी तुम्हारे जो आसपास की चीज़ें वो शेक करती हैं, ठीक है। अगर इसको ऐसे नहीं समझ आ रहा तो तुम्हारे घर पे जब दिवाली पे पटाखा फूटता है तो कई बार तुमने देखा होगा घड़ी गिर जाती है टंगी हुई, या फिर कुछ गिर जाता है, है ना। तो इसी तरीके से जब तुम्हारा ये जब लावा है इस तरह ये वो उठेगा, फूटेगा, तो तुम्हारा बहुत बड़ा धमाका होगा। तुमने कार्टून वगैरह में देखा होगा, मतलब मैंने देखा था, तुम्हारा पता नहीं, और नहीं देखा तो देख लेना, समझ जाओगे। तो जब भी तुम्हारा धमाका होता है तो वो जब भी लावा निकलता है तो धमाका होता है, और उस धमाके की वजह से वाइब्रेशंस होते हैं, और वही वाइब्रेशन तुम्हारी चीज़ों को हिलाता है। तो इसके वजह से तुम्हारे अर्थक्वेक आते हैं, और ये तुम्हारे वॉल्केनिक अर्थक्वेक कहलाते हैं। और ये वहीं आएंगे जहाँ वॉल्केनोज होंगे, तो ये वहीं उसी एरिया में कन्फाइंड रहते हैं, ठीक है। अब ये होता है तुम्हारा कोलैप्स अर्थक्वेक, और ये एक तरीके से ये भी ये तुम्हारा मैन मेड अर्थक्वेक रहता है। मतलब होता क्या है, हम ज़मीन के अंदर मा-, माइनिंग करते हैं, माइनिंग करते हैं, क्या करते हैं, हम बड़े-बड़े गड्ढे खोद देते हैं, और ये तुम्हारा ये जो हाइट होती है ना, ये कई जगह पे तुम्हारी मीटर्स में रहती है, मतलब काफ़ी मीटर्स तक रहती है ये हाइट, ठीक है। मतलब मीटर्स में तो रहेगी ऑब्वियसली। तुम्हारे बहुत गहरे गड्ढे रहते हैं इस टाइप से, मतलब गहरे बड़े गड्ढे। तो होता क्या है यार, अब तुमने नेचुरली तो गड्ढा था नहीं है, तो इस तरह तुमने गड्ढा बना दिया, तो क्या होगा, ऊपर की जब द-, ज़मीन है अगर वो भारी हुई वो कोलैप्स कर जाएगी, और जब वो कोलैप्स करेगी तो नीचे टकराएगी, और टकराएगी तो फिर क्या होगा, अर्थक्वेक जनरेट होगा। तो मैं ऐसे ऐसे बता रहा हूँ क्योंकि तुमको बताना है कि यहाँ पे शेकिंग हुई, तो बेस्ट तरीका तुमको बताने का यही है कि इस तरह वेव्स जनरेट हुई, ठीक है। ऐसे तुम्हारा आके टकराएगा ये ऊपर वाला पार्ट, नीचे मतलब पूरा ऐसे ढह जाएगा, तो ढह जाएगा तो तुम्हारा यहाँ अर्थक्वेक जनरेट होगा, ठीक है। अब एक्सप्लोजन अर्थक्वेक, मैंने तुमको बताया था कि मैन मेड अर्थक्वेक भी होते हैं, तो एक तुमने ये देखा, ये मतलब डायरेक्टली मैन मेड तो नहीं है लेकिन एक कम्प्लीटली होता है। जैसे न्यूक्लियर जब तुम्हारे ये एक्सप्लोजन होते हैं, तुम्हारे हाइड्रोजन बॉम्ब के एक्सप्लोजन होते हैं, तो उसकी वजह से तुम्हारा जो एक्सप्लोजन होता है, जैसे मैंने पटाखे का बताया, पटाखा बहुत छोटे स्केल पे था, अब तुम इसको न्यूक्लियर बॉम्ब पे देखो, तुम्हारे इतने बड़े स्केल पे देखो, तो जब ऐसे धमाका होता है बड़ा सा, तो उसकी वजह से जब तुम्हारा अर्थ शेक करता है, मतलब अर्थक्वेक आता है। मैं बार बार ये बोल रहा हूँ कि तुम इस चीज़ को एकदम वो कर लो मन में कि जब भी शेक होगा अर्थ मतलब अर्थक्वेक आया, ठीक है। तो जब भी अर्थ हिल रहा है तो मतलब जब भी धमाका हो रहा है तो अर्थ हिल रहा है, और जब ये अर्थ हिल रहा है तो अर्थक्वेक आ रहा है, और इसको बोलते हैं हम एक्सप्लोजन अर्थक्वेक। अगर जल्दी लग रहा है इस वीडियो पे तो आराम से देखो, ये वाला वीडियो मैं थोड़ा जल्दी बना रहा हूँ, ठीक है। अब रिजर्वायर इंड्यूस्ड अर्थक्वेक, अब ये थोड़ा सा अलग है, ये थोड़ा सा ट्रिकी भी है, बाकी तीन आसान थे, ठीक है। अब होता क्या है यार, तुम्हारे रिजर्वायर जैसे डैम होते हैं, ठीक है, और लेक्स वगैरह के किनारे हम बनाते हैं, तो इसके कारण भी अर्थक्वेक आता है, ठीक है। तो तुम इसको पढ़ो, मैं आगे तुमको एक्सप्लेन करता हूँ होता कैसे है। मान लो तुम्हारा डैम इस तरह बनाया हमने, ठीक है, तो पानी पानी ही स्टोर करते हैं, तो इस तरह मान लो हमने कहीं पे स्टोर किया, ठीक है। तो अब होगा क्या यार, इस तरह हमने स्टोर कर लिया, अब मान लो यहाँ कहीं पे अगर फॉल्ट रहा है ना, रहते ही हैं बहुत जगह पे, तो हर डैम में भी वो नहीं आते तुम्हारे भूकंप नहीं आते, कुछ जगह पे आते हैं। तो होता क्या, मान लो तुम्हारा फॉल्ट है या फिर फॉल्ट डेवलप हो गया टाइम के साथ साथ, हो जाता है, दोनों चीज़ पॉसिबल है। तो फॉल्ट है तो ये पानी क्या कर रहा है, प्रेशर प्रेशराइज करेगा अपने आसपास के रीजन को, ठीक है। तुम देखा होगा कि मतलब बैलून में जब तुम पानी भरते हो तो बैलून एक्सपांड करता है, तो एक्सपांड क्यों करता है बैलून, क्योंकि जो पानी है वो प्रेशराइज कर रहा है तुम्हारे बैलून को, ठीक है। अगर तुम्हारा बैलून ऐसा है, ठीक है, तुम्हारा बैलून ऐसा है अभी छोटा सा, मेरी ड्राइंग बहुत अच्छी नहीं है, इसमें तुम पानी भरोगे तो फिर ये टाइम के साथ साथ ऐसे बड़ा हो जाता है, ठीक है। तो इसके अंदर इसके अंदर जब तुम पानी भरते हो तो पानी क्या कर रहा है यहाँ पे, दीवार को दीवार को पुश कर रहा है। तो इस तरह यहाँ पे जो पानी है वो ऐसे अपनी दीवार को पुश कर, वो मतलब प्रेशराइज कर रहा है। और जब प्रेशराइज करेगा, मान लो ये फॉल्ट को प्रेशराइज कर रहा है, तो एक टाइम बाद यहाँ पे भी फ्रिक्शन जो फोर्स है वो हट गई, तो ऐसे ऐसे जाएगा, फिर ऐसे टकरा जाएगा एकदम धम से। अब जैसे धम से टकराएगा तो क्या होगा, वाइब्रेशन होगा। और जब भी वाइब्रेशन हो तो भाई साहब होती है तुम्हारी शेकिंग ऑफ अर्थ, और शेकिंग ऑफ अर्थ हुई तो फाइनली क्या हुआ तुम्हारा अर्थक्वेक। तो जो इतनी लंबी चौड़ी कहानी बताई मैंने तुमको, I hope समझ आई होगी, और अर्थक्वेक कैसे आया तुमको ये चीज़ भी समझ आ गई होगी यहाँ पे, ठीक है। तो रिजर्वायर की वजह से कैसे आया, मैं स्टेटमेंट नहीं पढ़ रहा हूँ तो स्टेटमेंट तुम भी पढ़ सकते हो, ठीक है, बस एन सी ई आर टी की ही लैंग्वेज है, जहाँ नहीं समझ आए मेरे से पर्सनली पूछ लेना टेलीग्राम पे। और यार अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कर दो यार प्लीज़, बहुत अच्छा लगता है देख के, ठीक है।
अब देखो अगला टॉपिक है मेजरिंग अर्थक्वेक। अब हमको पता कैसे चलता है कि अर्थक्वेक कब आया? अब ऐसे तो बताएंगे नहीं कि एक, एक आदमी को खड़ा कर दिया, अर्थक्वेक आया तो उसको ज़्यादा महसूस हुआ तो अर्थक्वेक आ गया, फिर उसको कम महसूस हुआ, पेंसिल को देखो तो कम आया, ज़्यादा आया, कम आया, इस टाइप से तो होता नहीं है। तो यार एक प्रॉपर इंस्ट्रूमेंट है अपने पास, हमने बात की थी सिस्मोग्राफ, ठीक है। तो जब हम, जब एक प्रॉपर इंस्ट्रूमेंट है सिस्मोग्राफ तो उसमें हम मेजर करते हैं, लेकिन तरीके दो हैं मेजर करने के, थोड़ा सा कंफ्यूज हो, ठीक है। अब एक ही अर्थक्वेक को दो तरीके से कैसे हम करेंगे, तो इसके दो तरीके होते हैं, या तो मैग्नीट्यूड या इंटेंसिटी। दोनों एक चीज़ नहीं है क्या? नहीं है। तुम्हारा मैग्नीट्यूड मतलब अर्थ जो वो जो अर्थक्वेक आया था वो कितना ज़्यादा वो था, मतलब प्रभावी था, हाँ, मत, हाँ, अर्थक्वेक आया था वो कितना ज़्यादा बड़ा था, ठीक है, ये हो गया तुम्हारा मैग्नीट्यूड। और अर्थक्वेक जो आया उसकी वजह से नुकसान कितना ज़्यादा हुआ वो हो गई तुम्हारी इंटेंसिटी, ठीक है। लिंक हुआ मैग्नीट्यूड, अर्थक्वेक आया था वो कितना बड़ा अर्थक्वेक था, ठीक है, मतलब कितनी दूर तक वेव्स गई, इन सबसे तुम नाप सकते हो कि कितना बड़ा था, उससे नुकसान कितना हुआ तो वो तुम्हारी इंटेंसिटी, जो तुम्हारा माप है, जो तुम मैग्नीट्यूड जिसको बोलते हो उसको हम रिक्टर स्केल बोलते हैं, ठीक है। इसका प्रोनाउंसिएशन तुम अलग अलग देख सकते हो। मेरे को मेरे टीचर ने रिक्टर स्केल बताया था, इसलिए मैं तुमको भी रिक्टर स्केल बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसको हम रिक्टर स्केल बोलते हैं। इसमें ज़ीरो टू टेन में हम रेट करते हैं किसी भी अर्थक्वेक को, ठीक है। इंटेंसिटी में जब स्केल करते हैं तो ये मार्कली स्केल होती है, ये तुम्हारे इटालियन सिस्मोलॉजिस्ट थे, इस तो उनके नाम पे रखी गई है, ठीक है। तो इसमें विजिबल डैमेज कितना हुआ चीज़ों का हम ये देख रहे होते हैं, और इसकी रेंज रहती है एक से बारह, ठीक है, जीरो टू टेन, एक से बारह, जीरो से बारह नहीं, एक से बारह, ठीक है। तो ये चीज़ तुम देख रहे होगे। इफेक्ट्स ऑफ अर्थक्वेक, इफेक्ट कितना है अर्थक्वेक का, ठीक है। अब ये देखो, अब अर्थक्वेक हो गया, ठीक है, अब यहाँ पे कहानी खत्म हो गई, अर्थक्वेक हो गया, उसमें जो वेव्स आई जैसी आई सब हो गया। अब अर्थक्वेक से होता क्या है, तो ये सारी चीज़ें होती हैं, ग्राउंड, ग्राउंड शेकिंग, ठीक है, differential ground settlement, land mud slides. अगर इसमें से कोई वर्ड नहीं समझ आ रहा है तो उसको गूगल करो, तुमको समझ आ रहा होगा, ठीक है। जैसे एवलांचेस तुमको नहीं समझ आ रहा होगा, तो मैं ये तुम्हारे लिए एक नई हैबिट के लिए छोड़ रहा हूँ कि गूगल करने की हैबिट, इसको गूगल करो, तुमको बहुत ईजिली समझ आ रहा होगा क्या होता है, ठीक है। ग्राउंड, ग्राउंड लर्निंग ये हो गया तुम्हारा, ग्राउंड डिस्प्लेसमेंट हो गया, फ्लड्स हो गई, फायर्स हो गई, स्ट्रक्चरल कोलैप्स हो गया, बहुत कॉमन है, बिल्डिंग वगैरह का टूटना, ठीक है, फॉलिंग ऑफ ऑब्जेक्ट, सुनामी जो हो गई, ठीक है। तो ये तुम्हारे बहुत ज़्यादा विजिबल इफेक्ट हैं। तो जो शुरू के छः हैं ये तुम्हारे लैंडफॉर्म को ही चेंज करते हैं इन जनरल, ठीक है। इनका बहुत ज़्यादा तुम्हारे लाइफ में अफेक्ट नहीं पड़ता लोगों की, मतलब लाइफ इससे डैमेज नहीं होती, अफेक्ट तो पड़ेगा ही तुम्हारे अर्थ में कुछ हुआ तो, लेकिन यहाँ पे लोगों की जो लाइफ है वो डैमेज नहीं हो रही है। लेकिन ये जो बाकी के छः हैं, ठीक है, ये तुम्हारे डायरेक्टली लाइफ को तुम्हारे डैमेज करते हैं। अब तुम्हारा स्ट्रक्चरल कोलैप्स होगा तो लाइफ डैमेज होगी, सुनामी आएगी तो जो तुम्हारे बीच के साइड वाले जो, जो जगह हैं जो तुमको बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है वही सबसे ज़्यादा डेंजरस जगह बन जाएंगी। तुम्हारे फायर्स हो गए, फायर्स भी होती हैं इनकी वजह से, ठीक है, तुम्हारे फ्रिक्शन की वजह से फायर हो जाती हैं, और भी रीजंस होते हैं, तुम फ्रिक्शन जानो अभी, ठीक है।
और फ्लड्स तुमको पता ही है, अब ग्राउंड डिस्प्लेसमेंट हुआ, अब तुमने देखा होगा रोड में क्रैक आ जाते हैं तो कैसे होता है, तुम्हारा ग्राउंड डिस्प्लेसमेंट हो जाता है वहाँ पे, ठीक है। तो ये जो आखिरी के जो छः लिखे हुए हैं तुम्हारे बहुत ज़्यादा डेवास्टेटिंग होते हैं, ये होते हैं अगर कहीं पे तो, ठीक है। तो यहाँ पे हम सुनामी को थोड़ा सा और अलग से देखेंगे कि सुनामी कैसे आती है, क्योंकि ये थोड़ा सी पे चली जाती है बात, ठीक है। सुनामी यार इसके दो तीन रीज़न हैं सुनामी का, मतलब दो तीन कंडीशन है सुनामी आने के लिए, ठीक है। ये पेज हम थोड़ा सा पढ़ेंगे। The effect of tsunami would occur only if the epicentre of the tremor is below the oceanic waters and the magnitude and the magnitude is sufficiently high, ठीक है। मैग्नीट्यूड यहाँ पे थोड़ा सा लिंक करो, ठीक है। मैग्नीट्यूड यहाँ पे हम इंटेंसिटी की बात कर ही नहीं रहे, क्योंकि हम पानी की बात कर रहे हैं, मतलब समुद्र की बात करें तो वहाँ क्या ही नुकसान होगा तुम्हारा अभी। तो मैग्नीट्यूड बहुत ज़्यादा हाई होना चाहिए तुम्हारे अर्थक्वेक का। और जो एपी सेंटर है, एपी सेंटर तुमको पता है जब अर्थक्वेक आता है तो उसे जस्ट परपेंडिकुलर ऊपर ज़मीन पे जो एरिया रहता है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं हम एपी सेंटर, ठीक है। तो जो एपी सेंटर होता है वो तुम्हारे ओशन मतलब कि समुद्र में होना चाहिए, और मैग्नीट्यूड जो है वेव्स का वो बहुत ज़्यादा हाई होना चाहिए। और ये विजिबल कब होती है सुनामी? जब कहीं तुम्हारे जो ओशन मतलब जो तुम्हारी कॉन्टिनेंट्स हैं उसके आसपास कहीं पे, उसके आसपास जो ओशन है वहाँ कहीं पे आए, मतलब बहुत दूर आएगा तो उतना ज़्यादा हमको विजिबल इफेक्ट नहीं दिखेगा, ठीक है। तो ये रीज़न है। दो चीज़ क्या क्या, एक तो तुम्हारा एपी सेंटर पानी में होना चाहिए और दूसरा मैग्नीट्यूड तुम्हारे अर्थक्वेक का बहुत ज़्यादा होना चाहिए, मतलब सफिशिएंटली हाई होना चाहिए। Tsunami are the waves generated by the tremors and not by earthquake itself. Earthquake की वजह से नहीं आता, लेकिन उसकी वजह से जो शेकिंग होती है, जो उसकी वजह से झटके रहते हैं, उसकी वजह से तुम्हारी सुनामी वेव्स जनरेट होती हैं, ठीक है। इस टाइप से तुमने देखा होगा वेव्स आके तुम्हारे आ जाती हैं। जापान में मतलब ये कई बार जापान की तुम देख सकते हो सुनामी वहाँ पे बहुत ज़्यादा डेंजरस आ चुकी है। एक इंडिया मतलब इंडिया में भी एक का इफेक्ट देखा गया था, तुम्हारे एन सी ई आर टी पे है, यहाँ पे बुक बहुत क्लियर नहीं है, ये यहाँ पे आया था तुम्हारा इंडिया, ये रहा, ठीक है, यहाँ पे आया था तुम्हारा, तो इसकी वेव्स आई थी तो तुम्हारे इंडिया में इस टाइप से डिस्ट्रक्शन हुआ। देखो कार डूबी है, मतलब यहाँ पे दिख नहीं रहा होगा, कार डूबी है इस टाइप से दिखेगा, ठीक है। Though the actual quake occurs la actual quake activity last a few seconds, its effects are devastating provided the magnitude of earthquake is more than five in the Richter scale. अगर तुम्हारा पाँच से ज़्यादा का रेक्टर स्केल का भूकंप आता है तो उसका उसका जो अफेक्ट्स हैं वो बहुत ज़्यादा डेवास्टेटिंग होते हैं, है ना। वो आता तो कुछ सेकेंड्स के लिए, लेकिन उसके जो अफेक्ट्स हैं, आफ्टर इफेक्ट्स बहुत ज़्यादा डेंजरस होते हैं, ठीक है। नेपाल में अभी कुछ साल पहले आया था, वो तुम्हारा छः से सात रेक्टर स्केल के बीच में था, तो यार उसका डेवास्टेटिंग इफेक्ट कितना ज़्यादा था तुम देख सकते हो, मतलब पुराने अगर तुम न्यूज़पेपर वगैरह देखोगे तो, ठीक है। अब फ्रीक्वेंसी होती है तुम्हारी अर्थक्वेक की, हमने देखा, मतलब मैग्नीट्यूड देख लिया, लेकिन इतने फ्रीक्वेंसी के हर बार आते हैं क्या? तो यार ये चीज़ पता है तुमको, अर्थक्वेक एक नेचुरल हैजार्ड है और ये आता रहता है, है ना, अभी भी आ रहा है, मैं जहाँ बैठा हूँ अभी भी आ रहा होगा, लेकिन इतना कम फ्रीक्वेंसी का ना कि पता भी नहीं चलता, वो सिस्मोग्राफ में भी कई बार रिकॉर्ड नहीं हो पाता, और जब भी रिकॉर्ड होता है तो हमको उसी से पता चलता है, हम हम फील नहीं कर पाते, ठीक है। जो बहुत ज़्यादा मैग्नीट्यूड के होते हैं, जो हमको अफेक्ट करते हैं लाइफ को, वो एक या दो बार आते हैं साल में। और हाँ, हम मतलब जिस टाइप से हम अर्थ को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। हो सकता है ये चीज़ एक्टिविटी जो है अर्थक्वेक की आगे आने वाले टाइम पे बढ़ जाए, जैसे अभी मौसम बदल रहा है, तो हाँ इस चीज़ का हमको देखना पड़ेगा। लेकिन अभी के टाइम पे तुम्हारा एक दो साल में एक दो बार आता है, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे चैप्टर पे तुम्हारा एक दूसरा पार्ट चालू हो गया चैप्टर का, जिसमें हम देख रहे होंगे स्ट्रक्चर ऑफ the earth, मतलब जो लेयर्स की हमने बात की फॉर्म हुई उनमें तुम्हारा अर्थक्वेक जनरेट हुआ, तो जो लेयर्स हैं डिफरेंट, ठीक है, अब हम उनकी बात कर रहे होंगे। तुम इसको यार बचपन में भी पढ़ के आए हो कि जो तुम्हारा लिथोस्फीयर रहता है, फिर तुम्हारा ये सॉरी तुम्हारा क्रस्ट रहता है, मेंटल रहता है, कोर रहता है, उसके बाद फिर तुमने लिथोस्फीयर का भी देखा होगा कि लिथोस्फीयर क्या होता है, ठीक है। तो इन सब की बात कर रहे होंगे। अगर ये तुम्हारी पृथ्वी है, ठीक है, तो उसकी हम लेयर्स की बात करेंगे। तो ये पतली सी लेयर जो रहती है वो क्रस्ट की रहती है, ठीक है, ये सौ किलोमीटर तक थिक रहती है यहाँ पे। उसके नीचे भाई तुम्हारा मेंटल रहता है, ठीक है, तो ये जो कलर का तुम्हारा पार्ट है ये मेंटल है तुम्हारा, ठीक है। और इसके नीचे वाला जो पार्ट है अंदर का कोर रहता है। मैंने तुमको बताया था आउटर कोर तुम्हारा लिक्विड रहता है और जो इनर कोर है वो तुम्हारा सॉलिड रहता है, ठीक है। और ये सब के तुम्हारा वो दिया है तुम्हारा, मतलब ये जो तुम्हारा मेंटल की एंडिंग है ये two thousand nine hundred kilometre पे होती है और ये तुम्हारा एंड करता है यहाँ तक six thousand six thousand three hundred kilometre तक, ठीक है। और ये तुम्हारे यहाँ इसकी दी है, ये जो तुम्हारी लेंथ है तुम्हारी फाइव वन ज़ीरो ज़ीरो के आसपास होती है। कैसे पता चला? तो सिस्मिक जो सिस्मिक वेव्स रहती हैं उनकी वजह से हमको पता चला, ठीक है। मेंटल तुम्हारा सौ किलोमीटर के बाद से चालू हो जाता है और ये जाता है तुम्हारा two thousand nine hundred kilometre तक। लिथोस्फीयर जो होता है तुम्हारा यहाँ पे, अभी देखो यार फैक्ट्स बता रहा हूँ तो फैक्ट्स तुमको सुनने पड़ेंगे, चाहे तुम बोर हो चाहे ना हो, ठीक है। तो फैक्ट सुन लो एक बार, फिर अपन थोड़ा सा देखेंगे स्टोरी क्या है कहाँ पे, ठीक है। तो लिथोस्फीयर जो होता है तुम्हारा, इसमें दो चीज़ें आती हैं तुम्हारी। एक तो तुम्हारा क्रस्ट आ रहा है, सौ ये क्रस्ट तो आ ही रहा है, फिर उसके बाद जो तुम्हारी मेंटल की जो अपर लेयर होती है, सबसे ऊपर की लेयर, ठीक है, इसको एस्थेनोस्फीयर भी बोलते हैं। तो जो तुम्हारा एस्थेनोस्फीयर होता है ये भी लिथोस्फीयर का पार्ट होता है। तो लिथोस्फीयर में क्या आ रहा है तुम्हारा क्रस्ट प्लस एस्थेनोस्फीयर, ठीक है। तो ये तुम्हारा पूरा लिथोस्फीयर होता है, ठीक है। तो मैक्सिमम मैंने चीज़ें बता दी, ये not to scale है, ये चीज़ तुमको दिख ही रही है, ठीक है। आउटर कोर इनर कोर यहाँ पे सब चीज़ हो गई डिस्कस। आगे देखो, अब पहले अब हम एक एक लेयर को थोड़ा पढ़ेंगे अच्छे से, ठीक है। क्रस्ट की बात कर लेते हैं। तो क्रस्ट तुम्हारे सबसे पतली जो लेयर होती है पापड़ जैसी बाहर, ठीक है, पापड़ जैसी, भूख मत लग, लगने देना, अभी पढ़ना है थोड़ा सा, ठीक है। तो जो सबसे बाहर की जो लेयर होती है उसको क्रस्ट बोलते हैं तुम्हारी। ये ब्रिटल होती है नेचर में, ठीक है। ब्रिटल मतलब अब तुमको पता है यार साइंस के, जो टूट जाए, ठीक है, जैसे तुम उसको अगर ऐसे मोड़ोगे तो वो मुड़ेगी नहीं, वो सीधे टूटेगी, तो ऐसी चीज़ को ब्रिटल बोलते हैं। तो ये ब्रिटल होती है तुम्हारी। तुम्हारी थिकनेस जो है वो जगह जगह पे वेरी कर रही होती है। ओशन में तुम्हारी पतली होती है, जो तुम्हारे जो लैंड है उसमें ज़्यादा होती है। ओशन में तुम देखोगे कि पाँच किलोमीटर के आसपास ही होती है तुम्हारी लेयर, ठीक है। और ये तुम्हारे जो अर्थ है वहाँ पे तीस किलोमीटर की होती है। यहाँ पे मैं आगे फिगर से बता रहा हूँ क्या होता है। और इनकी डेंसिटी भी वेरी करती है, मतलब जो तुम्हारा कॉन्टिनेंटल थिक वो क्रस्ट है, जो मतलब लैंड पे है, वो ज़्यादा थिक है तुम्हारा, तुम्हारे ओशनिक उससे, ठीक है।
और कई जगह पे यार ये सेवेंटी किलोमीटर तक थिक हो जाता है, जैसे यहाँ पे हमने थर्टी किलोमीटर की बात की, कुछ जगह पे सेवेंटी किलोमीटर तक चले जाता है। तो जैसे तुम्हारा हिमालयन रेंज हो गया। नहीं समझ आ रहा होगा कुछ, जल्दी जल्दी निकल गया तो इसको फोटो में देख लो, ठीक है। तुम्हारा जो कॉन्टिनेंटल क्रस्ट होता है, ठीक है, तो ये तुम्हारा फोर्टी किलोमीटर तक जाता है। अगर ये तुम्हारा लैंड है, ये तुम्हारा स्काई हो गया, ठीक है, रुको, हाँ ये तुम्हारा लैंड है, उसको ब्लैक पेन से देखो, इतना तुम्हारा लैंड एरिया है और इसके बाद ये तुम्हारा सी एरिया है, ठीक है। तो ये जो ओशनिक क्रस्ट है, ये जो बताया तुमको ओशनिक क्रस्ट, ये पाँच किलोमीटर होता है। ये तुम्हारा एवरेज थर्टी किलोमीटर बताया, यहाँ पे तुम इसका रेंज मत देखो, जो बुक में लिखा है तुम उसको देखो। तो एवरेज थर्टी किलोमीटर रहता है। कुछ जगह पे जैसे अब माउंटेन्स बहुत ज़्यादा ऊंचे हो गए, ठीक है, अब माउंटेन्स ऊंचे हो गए तो यहाँ पे अपने आप बढ़ जाएगी तुम्हारी ये लिथोस्फेयर की लेंथ, तो वहाँ पे सेवेंटी किलोमीटर तक भी ये जा रहा होता है, ठीक है। तो ऊपर भी जाता है, नीचे भी जा रहा होता है कई जगह पे। तो ये देखो यहाँ नीचे भी जा रहा है। अब माउंटेन्स तुम्हारे रेंज तो सात हज़ार दस हज़ार ऐसे इससे ज़्यादा हाइट के नहीं रहते, तो जो इस दस हज़ार मतलब दस किलोमीटर, तो ये इतना ज़्यादा कैसे बढ़ जाता है, क्योंकि वो नीचे भी बढ़ जाता है कई जगह पे, ठीक है। अब मेंटल को देख लो, अब ये तुम्हारा दिमाग वाला मेंटल नहीं है ना, तो ये तुम्हारा मेंटल देख लो। मेंटल क्या होता है यार, तुम्हारा जो क्रस्ट है उसके नीचे वाली लेयर तुम्हारी मेंटल होती है, तो जो मेंटल होती है तुम्हारे क्रस्ट के नीचे। अब ये कहाँ से चालू होती है, मोहोस डिसकंटिन्यूटी से लेके तुम्हारा 2900 किलोमीटर तक। अब ये मोहोस डिसकंटिन्यू क्या, डिसकंटिन्यूटी क्या होती है ये तुम मुझे बताओगे कमेंट सेक्शन पे। तो गूगल करो, ढूंढो, थोड़ा सा रिसर्च मारो और फिर मुझे एक्सप्लेन करना कि क्या होता है, ठीक है। मैं यहाँ पे तुम्हारे लिए ये चीज़ छोड़ रहा हूँ। तो मोहोस डिसकंटिन्यूटी से अभी पॉज करके देख लो, वो बेस्ट रहेगा, ठीक है। आखिरी में देखने जाओगे तो भूल जाओगे। मैं आगे बढ़ रहा हूँ। तो मोहोस डिसकंटिन्यू कंटिन्यूटी से लेके तुम्हारा 2900 किलोमीटर तक रहता है, ठीक है। तो इसकी रेंज तुमको पता चल गई कहाँ से कहाँ रहता है। इसमें भी तुम्हारे डिवीज़न रहते हैं, ऊपर वाली लेयर तुम्हारी एन एस एस्थेनोस्फेयर होती है और नीचे वाली लेयर तुम्हारी आ, मतलब नीचे लोअर मेंटल उसको इन जनरल बोलते हैं, ठीक है। और एस्थेनो मतलब होता क्या है, एस एस्थेनो मतलब तुम्हारा होता है वीक। तो तुम्हारी जो अपर मेंटल की जो लेयर है जिसको एस्थेनोस्फेयर बोल रहे हैं वो वीक होती है, ठीक है। और ये तुम्हारी 400 किलोमीटर तक जाती है। और जो मेन मैग्मा रहता है, जो तुम देख रहे हो जो तुम्हारा निकल के आता है ज्वालामुखी से, तो मेन मेन जो सोर्स रहता है मैग्मा का वो तुम्हारा एस्थेनोस्फेयर ही रहता है। एमसीक्यू का एक क्वेश्चन ये एस्थेनोस्फेयर में क्या पाया जाता है, फिर मैग्मा कौन सी लेयर से निकलता है, दोनों बन जाएंगे, ठीक है। और इसकी डेंसिटी तुम्हारे क्रस्ट से ज़्यादा रहती है। अब यहाँ पे लिंक करो, हमने बात की थी शुरू में कि जो तुम्हारी डेंसिटी है, जैसे हमने माइनिंग से पता किया था कि डेंसिटी नीचे जाते जाते क्या हो रही है, बढ़ रही है, ठीक है। तो अब देखो नीचे आए तो यहाँ पे तुम्हारी थ्री पॉइंट फोर के आसपास हो गई, यहाँ पे तुम्हारी और कम थी यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे तुम्हारी कम रहती है। तो नीचे आते जाओगे तो डेंसिटी बढ़ती जाएगी।
ठीक है। तो इसकी डेंसिटी 3.4 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है ना, ये सेंटीमीटर थ्री नहीं है, तो ये चीज़ होती है। अब तुम्हारा मेंटल, ये चीज़ मैंने तुमको बता दी, क्रस्ट, क्रस्ट को मिला के और एस्थेनोस्फीयर को मिला के तुम्हारा वो होता है, लिथोस्फीयर होता है। इसकी रेंज क्या होती है तुम्हारी, 10 से लेके 200 किलोमीटर तक रेंज होती है। और लोअर मेंटल तुम्हारा कहाँ तक जाता है, लोअर मेंटल तुम्हारा यहाँ नीचे तक जा रहा होता है 2900 किलोमीटर तक, ठीक है। और लोअर तुम्हारा सॉलिड स्टेट में होता है, यहाँ पे थोड़ा बहुत तुम्हारा वो लिक्विड स्टेज में रहता है, थोड़ा बहुत, मतलब यहाँ पे थोड़ा मॉल्टन स्टेट ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। अब इसके बाद कोर की बात देख लो, कोर की बात क्या होती है। कोर तुम्हारा सबसे नीचे रहता है, तुमको पता ही है, ठीक है। और अर्थक्वेक वेव की वजह से ही हमको पता है कि वहाँ पे कोर है, ऐसा है, क्योंकि यार 6000 किलोमीटर तक तो अभी हम लोग सोच ही नहीं रहे हैं जाने की, अभी हम 12 किलोमीटर ही पहुँचे हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग वो कोर, इस कोर को जानते हैं कि अर्थक्वेक वेव्स गई और उन्होंने बताया कि वहाँ पे कुछ है जिसको हमने नाम दिया कोर। ये कहाँ तक है तुम्हारा, 2900 किलोमीटर से लेकर तुम्हारा 6000 किलोमीटर जब पूरी डेप्थ है वहाँ तक है, ठीक है। तो इनर और आउटर कोर का यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे तुम्हारा ये है, आउटर कोर तुम्हारा खत्म होता है five hundred, five thousand kilometre के आसपास। अब तुम एग्जैक्ट देख सकते हो वहाँ नंबर लिखा हुआ है, ठीक है। अब एक और चीज़ है, जो तुम्हारा आउटर कोर रहता है वो लिक्विड रहता है, क्यों? वहाँ टेम्परेचर इतना गर्म हो गया तो और अंदर जाएंगे तो और ज़्यादा टेम्परेचर होना चाहिए, होना तो चाहिए और होता भी है। लेकिन जब भी उसके टेम्परेचर होने के बाद भी जो तुम्हारा इनर कोर रहता है वो सॉलिड स्टेज में रहता है। ऐसा क्यों भाई? ये जो तुम्हारा इनर कोर है ये सॉलिड है, इसके बाहर वाली लेयर, यहाँ पे मान लो अगर टेम्परेचर, यहाँ पे अगर मान लो, आ, मान लो यहाँ 100 होगा, बस एक अंदाज के लिए, ठीक है, 100 से बहुत ज़्यादा होगा यहाँ नीचे, मान लो यहाँ पे बस 100 है, ठीक है, तो यहाँ पे तुम्हारा 120 ही होगा, इससे कम नहीं होगा। बस एक तुमको बस मैं अंडरस्टैंडिंग के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। तब भी यहाँ सॉलिड है, ये लिक्विड है, ऐसा क्यों? तो यार तुम ये जानो कि टेम्परेचर के साथ साथ प्रेशर भी तो बढ़ रहा है, और तुमको पता है कि किसी भी चीज़ में हम बहुत ज़्यादा प्रेशर डालें तो वो सॉलिडिफाई हो जाती है, लिक्विड हो तो भी, ठीक है। तुम इसको लिक्विड नाइट्रोजन से देख, आ, तुम जो तुम्हारा वो आता है, क्या कहते हैं, ऑक्सीजन सिलेंडर है ना, सॉरी तुम्हारा जो फायर एक्सटिंग्विशर आता है उसके अंदर क्या होता है, तुम्हारा लिक्विड कार्बन डाइऑक्साइड होती है, जिसको तुम स्प्रे करते हो तो सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड मतलब तुम्हारे स्मॉग के फॉर्म में निकलती है, ठीक है। तो तुम यहाँ से ये समझते हो कि कोई भी चीज़ अगर लिक्विड है उसको ज़्यादा कंप्रेस करो वो सॉलिड बन जाएगी, ठीक है। तो इसलिए तुम्हारा ज़्यादा टेम्परेचर होने के बाद भी इसलिए सॉलिड पे रहता है, क्योंकि इसके ऊपर इतना ज़्यादा प्रेशर आ रहा होता है कि ये सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट हो जाता है। ये तुम्हारे बुक में नहीं था, लेकिन काफ़ी इंटरेस्टिंग फैक्ट था, इसलिए मैंने तुमको यहाँ पे बता दिया, ठीक है। आगे देखो, the core is made up of very heavy material mostly constitute by nickel and iron. तुम्हारा जो मैक्सिमम, मैक्सिमम जो कोर है ये तुम्हारा निकल और आयरन से बना है, ऐसा पाया जाता है, ठीक है। और इसलिए इसको नाइफ लेयर भी बोलते हैं, ठीक है। N, N I for nickel, F E for iron, ये तुम्हारे साइंटिफिक नेम है इनके। और एक पॉइंट छूट गया थर्ड वाला, कि डेंसिटी जो रहती है, जो तुम्हारे मेंटल के जस्ट नीचे जो डेंसिटी रहती है वो 5 ग्राम के आसपास रहती है, 5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। और अब ये तुम्हारी डेंसिटी अगर तुमको नहीं पता क्या होती है तो ये नंबर देख सकते हो, तुम गूगल कर सकते हो, वहाँ पे तुमको बहुत अच्छे से पता चल रहा होगा। मैं यहाँ समझाने बैठा तो यार बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, इसलिए मैं नहीं बता रहा हूँ, ठीक है।
इसके बाद तुम्हारी जो कोर की डेंसिटी होती है, जब तुम एग्जैक्ट मतलब एकदम रेडियस पे चले जाए, एकदम सेंटर पे चले गए, तो थर्टीन सेंटीमीटर क्यूब के आसपास हो रही होती है, ठीक है। और ये कैसे पता चला, कोई वेव गई, ठीक है, वहाँ पे जाके कितना ज़्यादा रिफ्रैक्ट हो गई, उससे हमको पता चला कि डेंसिटी में कितना डिफरेंस है। अगर कम डेंस होगा तो कम रिफ्रैक्ट होगी, ज़्यादा ज़्यादा डेंस होगा तो ज़्यादा रिफ्रैक्ट होगी, ठीक है। मतलब ऐसी जा रही थी। और अब यार रिफ्रैक्शन में नहीं बढ़ा बता रहा है यहाँ पे, तुम कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। तो जिसको देखना है वो देख सकता है। तो ये तुम्हारा इनर कोर तुम्हारा सॉलिड और जो आउटर कोर होता है वो तुम्हारा लिक्विड में, ठीक है। अब देखो भाई वॉल्केनो एंड वॉल्केनिक लैंडफॉर्म। अब ये तुम्हारा चैप्टर का थर्ड पार्ट और आखिरी पार्ट हो गया, ठीक है। अब हमने सबसे पहले क्या देखा था, हमने अर्थ को एक देखा था क्यों आता है, कैसे आता है। अर्थ का इंटीरियर देखा था कि हमने कैसा होता है, पहले हमने चैप्टर ऐसे चालू किया था। तो पहले पार्ट में हमने ये देखा कि अर्थक्वेक क्या होता है, कैसे होता है, उसके वजह से हम लोग जो इंटीरियर है वो कैसे समझते हैं। जब हमने ये देख लिया कि कैसे समझते हैं, उसके बाद हमने देखा कि जो इंटीरियर में है वो है क्या, ठीक है। इसके बाद एक और तुम्हारे इंटीरियर में एक और चीज़ होती है, वॉल्केनोज, और वॉल्केनोज जो इरप्शन वगैरह होते हैं वो भी तुम्हारे इस वजह से ही हो रहे होते हैं, तो इसको भी समझना बहुत ज़रूरी है। तो अब इनको देखो, वॉल्केनो होता कहाँ पे, मतलब वॉल्केनो किस जगह को बोलते हैं, जहाँ पे तुम्हारी गैस, ऐश और मॉल्टन रॉक्स होती हैं, वो बाहर आए, ग्राउंड से बाहर आए, ठीक है। होती तो बहुत जगह पे हैं, लेकिन जहाँ से ग्राउंड से बाहर आती हैं, अपना रास्ता ढूंढ लेती हैं, तो उस एरिया, उस जो जहाँ से निकलती हैं उसको हम वॉल्केनो बोलते हैं, ठीक है। और एक्टिव वॉल्केनो कब बोलते हैं यार, अगर कुछ टाइम पे, मतलब कुछ प्रीवियस, कुछ टाइम, कुछ साल पहले वहाँ इरप्शन हुआ है तो वो एक्टिव वॉल्केनो होगा। क्यों? क्योंकि वो अभी भी कुछ टाइम फूट सकता है, क्योंकि कुछ टाइम पहले ही फूटा था, जो सौ, दो सौ, तीन सौ साल से फूटा ही नहीं है, तो वो तुम्हारा एक्टिव वॉल्केनो नहीं कहलाता। और उसको क्या बोलते हैं वापस से कमेंट्स में बताओ, थोड़ा सा गूगल करो, ठीक है। और जो लेयर है ये कहाँ पे रहते हैं तुम्हारे, ये जो वॉल्के जो वॉल्केनो रहते हैं वो कहाँ पे रहते हैं तुम्हारे, जो अपर मेंटल रहता है वहाँ से ये रास्ता अपना ढूंढते हैं, ठीक है। वहीं पे तुम्हारा जो मैग्मा वगैरह रहता है ये यहीं पे रहता है तुम्हारे अपर मेंटल पे, ठीक है। और जो यहाँ पे तुम्हारी डेंसिटी हायर रहती है तुम्हारे क्रस्ट से, तुमको ये चीज़ पता है। और ये कहाँ पे रहता है तुम्हारा, एस्थेनोस्फेयर में, ये वीकर जोन रहता है तुम्हारा। और वीकर क्योंकि तुमको पता है एस्थेनो का मतलब होता है वीकर, ठीक है। ये पे थोड़ा अटक गया था, लेकिन तुम देख सकते हो, एक एक चीज़ बता दी है मैंने, ठीक है। तो अब देखो होगा क्या, तुम्हारे एस्थेनोस्फेयर से तुम्हारा आएगा ऊपर, ठीक है। अब डेंसिटी ज़्यादा है, अब गर्म होगा तो धीरे धीरे ऊपर उठेगा, ठीक है। तो जैसे ऊपर उठती हैं चीज़ें तो वो बाहर आएंगी, तो वो जब जब अंदर रहता है तो उसको मैग्मा बोलते हैं, ठीक है। एस्थेनोस्फेयर से तुम्हारा निकलेगा क्रस्ट से, ठीक है। और जब बाहर आ जाता है तो उसी चीज़ को हम लावा बोल रहे होते हैं, ठीक है। तो मैग्मा से वो सफ़र अपना करता है लावा तक।
The material that reaches the ground include the lava flows. अब यहाँ पे यार बहुत सारी चीज़ होती हैं, लावा फ्लोज होते हैं, पायरोक्लास्टिक ये डुब्रीज होती हैं तुम्हारी, वॉल्केनिक बॉम्ब्स होते हैं, ऐश होते हैं, डस्ट होते हैं, गैसेस होती हैं, अब बहुत सारे कंपाउंड होते हैं, ठीक है। तो यार मेजर जो चीज़ें तुमको नहीं पता है, ठीक है, जैसे लावा फ्लोज हो गया, ये पायरोक्लास्टिक डुब्रीज हो गया, ठीक है, वॉल्केनिक बॉम्ब हो गया, तो ये देख लो ये ऐसे होते हैं। लावा फ्लोज, ठीक है, इस टाइप से जो लावा बहता है। पायरोक्लास्टिक डुब्रीज क्या होता है तुम्हारा, ये जो इस तरह पत्थर जैसे दिख रहे हैं ना, तो इस टाइप से निकल, इस टाइप के भी निकल के आते हैं तुम्हारे मटेरियल। ऐसा थोड़ी ना कि बस ये लावा ही निकलता है, बहुत सारी चीज़ें निकलती हैं। तो ये इस टाइप के मटेरियल भी निकलते हैं, वॉल्केनिक बॉम्ब्स भी निकलते हैं, वो इस टाइप के दिखते हैं। अब क्यों दिखते हैं ये मत पूछो मेरे से, ठीक है। अब इसके बाद देखो, अब इसके बाद वॉल्केनोस की बात कर लो। वॉल्केनोस तुम्हारे मतलब जैसे हमने अर्थ अर्थक्वेक का डिवीज़न किया था, वैसे तुम्हारे वॉल्केनोस का भी डिवीज़न होता है, ठीक है। ये अलग अलग कंडीशन में अलग अलग टाइप के होते हैं, तो इनकी बात कर रहे होंगे। वही ये classified on the basis of nature of eruption, किस तरह इरप्ट हो रहे हैं, इरप्ट मतलब किस तरह फूट रहे हैं, ये जो दिख रहा है तुमको अलग अलग तरीके से, ठीक है। और ये जो डेवलप हुए हैं, इनका जो फॉर्मेशन है, जो फॉर्म है अभी अर्थ में, वो कैसा है, ठीक है। तो किस किस बेसिस पे, नेचर ऑफ इरप्शन पहला, दूसरा फॉर्म ऑफ डेवलपमेंट, किस तरह डेवलप हुए, ठीक है। फॉर्म डेवलप्ड एट सरफेस, मतलब इसका देखो शेप अलग है तो इसको कुछ अलग बोलेंगे। अब ये एग्जैक्ट तुम्हारे फॉर्म्स नहीं है, ये तो तुम्हारे कार्टून इमेजेस हैं, ठीक है, तो इनको कंसीडर मत करना। पहला वॉल्केनो होता है तुम्हारा शील्ड वॉल्केनो। और तुमने अगर हवाई का नाम सुना है, हवाईयन, जो हवाई, हवाई का नाम सुना होगा तुमने, तो जो हवाई आइलैंड है वो तुम्हारे शील्ड वॉल्केनो पे ही बने हुए हैं पूरे, और यहाँ पे तुम्हारे शील्ड वॉल्केनो बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये तुम्हारे लार्जेस्ट वॉल्केनो होते हैं यार तुम्हारे ब्लास्टिक, जो बलास्टिक फ्लोज के बने होते हैं। अब ये बलास्टिक क्या होता है, बलास्टिक एक टाइप की रॉक्स होती हैं, इग्नियस रॉक होती हैं, वो जब मॉल्टन फॉर्म में आती हैं, ठीक है, तो वो तुम्हारा बलास्टिक लावा हो गया। तो ये जो लावा रहता है बलास्टिक रॉक्स का, तो ये तुम्हारा आता है यहाँ पे शील्ड वॉल्केनो से, ठीक है। और ये यार बलास्टिक का बना होता है, ये बता दिया, ये बहुत ज़्यादा तुम्हारे फ्लूइड होते हैं, मतलब ये पतले होते हैं, ठीक है। अब पतला मोटा तुम कैसे समझोगे, जो ऑयल होता है वो मोटा होता है, वैसे यहाँ पे विस्कोसिटी की बात करनी चाहिए लेकिन तुम नहीं समझोगे, तो ऑयल मोटा होता है, पानी पतला होता है, तुम ऐसे समझो, ठीक है। या फिर दूध को देख लो, मलाई तुम्हारी मोटी होती है, ठीक है, छाछ तुम्हारी लस्सी और ज़्यादा थिक होती है, थिक और थिन इस टाइप से, ठीक है। तो ये ये बहुत फ्लूइड होता है, मतलब ईजिली फ्लो कर सकता है ये पानी जैसे, ठीक है। अब ऑयल को रखना और पानी को रखना और ऐसे गिरा देना, तो देखना ऑयल बड़े आराम से फ्लो होगा और पानी बहुत तेज़ फ्लो हो जाएगा, ठीक है। तो ये इसलिए ज़्यादा, इसलिए पानी कम विस्कस है और यहाँ पे इसको ज़्यादा फ्लूइड बोला गया है, ठीक है। और ये बहुत ज़्यादा विस्कस है, बहुत ज़्यादा फ्लूइड है, इसलिए इरप्ट नहीं करता, पानी आएगा आराम से फ्लो होके निकल जाएगा। अब अब जो ये जो फूटता कब है, जब मान लो कम विस, ज़्यादा विस्कस है, ठीक है, मतलब थिकर है, थिकर है तो आराम से आएगा, आएगा एक जगह जमता जाएगा, जमता जाएगा, जमता जाएगा, नीचे से आ रहा है जमते जा रहा है, नीचे से मान लो यहाँ पे इरप्ट होना है इसको, आ रहा है जमते जा रहा है। अब एक टाइम के बाद बहुत ज़्यादा जम जाएगा, तो फिर बहुत ज़्यादा जमने के बाद ये प्रेशर डालेगा ऊपर, तो इस टाइम में ऐसे फट जाता है, ठीक है। पानी के साथ ऐसा नहीं होगा, आएगा आराम से निकल जाएगा। तो यहाँ क्या होता है, इस टाइप से फ्लो होता है तुम्हारा, ठीक है। आता है आराम से ऐसे निकल जाता है, पानी जैसे बह जाएगा पूरा, ठीक है। तो इस टाइप से हो रहा होता है यहाँ पे। तो इनका एक्सप्लोजन कम ही होता है। कब होता है? जब इनके ऊपर पानी, जब जो तुम्हारे वॉल्केनो इरप्शन यहाँ पे हो रहा होता है उसके ऊपर पानी आ जाए, तो पानी आ जाएगा तो बाहर का जो अंदर का जो लावा है उसको निकलने नहीं देगा, तो वापस से उसके ऊपर एक ढक्कन जैसे बैठ गया। अब ढक्कन जैसे बैठ गया तो इसको ये प्रेस करेगा, पुश करेगा, और ढक्कन अचानक से निकलेगा तो क्या होगा तुम्हारा, वापस से ब्लास्ट होगा, ठीक है। तो ये जब पानी भर जाता है इनके उसमें वॉल्केनिक इरप्शन के टाइम पे, वॉल्केनो के ऊपर, तभी वहाँ पे इरप्शन हो रहा होता है, ठीक है। इन जनरल नहीं होता है। और होता क्या है यार, ये जब लावा फ्लो होता है तो देखो इसको थोड़ा सा समझो और विजुअलाइज करो, ठीक है। ये तुम्हारा लावा है, ठीक है, ये तुम्हारा वॉल्केनो है मान लो। अब यहाँ से लावा आएगा ऐसे, इसको दूसरे कलर से देखो, यहाँ से लावा आएगा ऐसे बहता जाएगा, ठीक है। और ऐसा जब बहता जाएगा तो इसी के ऊपर एक लेयर बनाते जाएगा, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा फूटेगा नहीं, फूटेगा दूर दूर जाएगा नहीं, तो इसी के ऊपर ऐसे लेयर बनाते जाता है। तो ये सिंडर कोन शेप का रहता है। अब सिंडर कोन शेप क्या होता है तुम्हारा, ये सिंडर कोन शेप रहता है। और बलास्टिक फ्लोज क्या कैसे होते हैं तुम्हारे, इस टाइप के होते हैं बलास्टिक फ्लोज, ठीक है। देखो ईजिली फ्लो करके जा रहा है ये, ठीक है। तो इस टाइप के रहते हैं तुम्हारे। अब देखो अगला टाइप का वॉल्केनो, कंपोजिट वॉल्केनो, ठीक है। ये तुम्हारे कूलर होते हैं, मतलब इनके अंदर जो लावा वगैरह रहता है वो तुम्हारे जो पिछले वाले हमने देखे जो सरफेस वॉल्केनो थे, इनसे तुम्हारा शील्ड वॉल्केनो, सॉरी तुम्हारे जो शील्ड वॉल्केनो थे, इससे तुम्हारा जो टेम्परेचर है सरफेस अंदर के लावा का, अभी जो मैग्मा है बाहर आएगा लावा बनेगा, तो अंदर के जो मैग्मा है उसका टेम्परेचर यहाँ पे कम रहता है, ठीक है। And more viscous than lava, यहाँ पे मतलब ये ज़्यादा थिकर रहता है, ठीक है। इसको ऑयल वाटर के एग्जाम्पल से देख लो तुम। और थिकर रहता है तो ये इसलिए एक्सप्लोसिव भी रहता है, क्यों रहता है मैंने तुमको बता दिया, ठीक है। इसमें पायरोक्लास पायरोक्लास्टिक मटेरियल ज़्यादा निकलते हैं, जो मैंने तुमको बता दिया क्या होते हैं, पायरोक्लास्टिक डुबरीज जैसे बताया था मैंने, ठीक है। और एशेज इनसे निकलते हैं। अब आखिरी पॉइंट देखो, This material accumulated in vicinity of the vent opening lead to the formation of layers and makes the mound appear as composite volcano. ये तुम्हारे कंपोजिट वॉल्केनो अपीयर कैसे दिखते हैं, इस तरह माउंट बना लेते हैं, ऐसे लेयर देखो ऐसे बना, इसके ऊपर फिर लेयर बनती जाती है, एक एक चढ़ती जाती है। मोटे हैं, ठीक है, आके जम जाएंगे, कुछ ऐसे फूट के बाहर निकल जाएगा, कुछ ऐसे जमते भी जाएगा साथ में, तो जमते जाता है तो ऐसे लेयर फॉर्म हो जाती है, ठीक है। तो इस टाइप से हो जाता है और ये तुम्हारा इस टाइप से दिखता है, ठीक है। तो अब देखो सिलेंडर के बारे में बात करो, ठीक है। These are the most explosive earth volcano. अब ये तुम्हारे मोस्ट एक्सप्लोसिव होते हैं, इसका रीज़न भी पता होगा तुमको, बहुत ज़्यादा इसकी जो विस्कोसिटी है वो हाई रहती होगी यहाँ पे, ठीक है। और इतने ज़्यादा एक्सप्लोसिव रहते हैं यार कि जो एक्सप्लोड करते हैं तो ये आसपास कुछ मटेरियल नहीं गिरता, ये खुद ही गिर जाता है। मतलब इस चीज़ को मैं थोड़ा डायग्राम से समझाऊंगा, ज़्यादा समझ आएगा। इसको भी बस देख लो, इसके आगे मैंने डायग्राम डाल के रखा है। तो ये अपने ऊपर ही गिर जाता है, इस इतना ज़्यादा होता है। और गिरने के बाद यहाँ पे जो जो डिप्रेशन बनता है उसको सिलेंडरा बोलते हैं हम लोग, ठीक है। और लावा इज, और यहाँ से एक और चीज़ समझ आती है, जब इतना ज़्यादा तुम्हारे प्रेशर से फूट रहा है, इतना ज़्यादा एक्सप्लोसिव है, तो जो लावा है वो अर्थ के बहुत पास में है, ठीक है, मतलब बहुत नीचे से नहीं आ रहा है जो लावा है, वो कहीं ना कहीं पास में से ही आ रहा है, ठीक है। इससे यहाँ से ये भी पता चल जाता है एक्सप्लोसिव नेचर से। तो होता क्या है इसमें, ये देखो तुम्हारा इस टाइप से रहता है, ठीक है, पास में ही रहता है एक तो लावा, तुम्हारी एक चीज़ हो गई, आएगा और इतना प्रेशर से फूटता है भाई कि ये तुम्हारा खुद पे ही कोलैप्स कर गया, देखो पूरा कोलैप्स कर गया स्ट्रक्चर, और फिर बाद में इसमें पानी भर जाता है इसी स्ट्रक्चर में, ठीक है, और फिर इसको सिलेंडरा लेक्स बोलते हैं जो पानी भर गया यहाँ पे, ठीक है। अब अगला देखो फ्लड बसाल्ट प्रोविंस, ये इंडिया में भी है भैया, इंडिया में तो वॉल्केनो नहीं है, एक्टिव वॉल्केनो इंडिया में एक ही है जिसका नाम तुम बताओगे, लास्ट चैप्टर में हमने पढ़ा था, ठीक है। तो इसका जो लावा है वो हाईली फ्लूइड रहता है, फ्लूइड है मतलब फूटेगा नहीं, ठीक है, लॉन्ग डिस्टेंस तक जाता है, लॉन्ग डिस्टेंस मतलब ये किलोमीटर्स तक जाता है, तुम्हारा थाउजेंड स्क्वायर किलोमीटर्स तक ये जा रहा होता है, ठीक है। इसकी थिकनेस भी काफ़ी ज़्यादा होती है, फिफ्टी मीटर्स तक थिक होता है। मैंने इंपॉर्टेंट लाइन्स तुम्हारी अंडरलाइन कर ली है तो तुम उनको देख सकते हो, मैं पूरा नहीं पढ़ रहा हूँ। अब एक चीज़ यार, जो हमारे यहाँ डेकन ट्रैप्स बने हैं, जो हमारा डेकन प्लेट्यू है, वहाँ पे जो डेकन ट्रैप है वो इसी चीज़ से बना है तुम्हारा फ्लड बसाल्ट प्रोविंस से, ठीक है। और अभी तो मान लो इतना ही है, पहले माना जाता था ये इससे भी बड़ा था, ठीक है। अभी कहाँ पे है तुम्हारा ये वाला जो एरिया तुम्हारा फ्लड बसाल्ट प्रोविंस से, ये तुम्हारा इससे बना है, ठीक है, ये वाला एरिया। और ये दिखता कैसा है, तो इस टाइप से तुम्हारा दिखता है, ठीक है, इस टाइप से फैल गया। ये तो मान लो बहुत छोटा सा दिखा, इस टाइप से और फैलता गया और किलोमीटर्स में तुम्हारा स्प्रेड हो गया, ठीक है। तो अगर तुमको मैप में आ जाए ये मार्क करने के लिए तो तुम ये, ये वाला रीजन मार्क, मतलब बस तुम उसको ऐसे शेड भी कर दोगे, बस इतना रीजन, ठीक है, तो तुम्हारा आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। अब mid ocean, ocean ridge volcanoes, अब ये आखिरी टाइप है तुम्हारा वॉल्केनोस का। दी, अब ये तुम्हारे, अब नाम से समझ आ रहा है ये ओशन के आसपास होंगे कहीं पे, तो ये ओशनिक एरियाज जो रहते हैं, प्रॉपर ओशनिक एरियाज वहाँ पे हो रहे होते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा और समझो तो इस तरह मैंने बताया था कि तुम्हारे, आ, जो टेक्टोनिक प्लेट्स हैं, ठीक है, इस तरह लेयर्स रहती हैं, तो इनके बीच में ये होता है कहीं पे, ठीक है। हाँ, अब देखो, there is a system of mid oceanic ranges more than seven seventy thousand kilometre that stretches all the oceanic basins. तुम्हारा वही है जो लेयर्स के बीच में जो गैप रहता है उन्हीं की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इनके बीच में जब तुम्हारा लावा फ्लो आ जाता है तो उसके वजह से तुम्हारा मिड ओशनिक वॉल्केनोज बनते हैं, ठीक है। ये देखो तुम्हारी दो प्लेट्स के बीच में, ये जो तुम्हारे दो प्लेट्स के बीच में ऐसे लावा आ जाता है यहाँ पे, तो मिड ओशनिक रेंजेस होते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो तुमको ये चीज़ समझ आ गई क्या होती है। अब देखो,
अब देखो जैसे हमने बात की थी तुम्हारे अर्थक्वेक हुए, अर्थक्वेक की वजह से कुछ लैंड फॉर्म्स बने, ठीक है। तो इस तरह वॉल्केनो, जो वॉल्केनोज होते हैं वो जब फूट जाते हैं उसके बाद क्या होता है, उसके बाद वो लावा फ्लो होता है, वो ठंडा हो जाता है। जब ठंडा हो जाएगा तब तो वो रॉक ही है, तो क्या बनाएगा?
कुछ तरीके, किसी तरीके का स्ट्रक्चर बनाएगा। तो वो तुम्हारा स्ट्रक्चर क्या होता है, कैसा होता है, वो हम देख रहे होंगे। इसको हम वॉल्केनिक लैंडफॉर्म्स बोलते हैं। ये भी तुम्हारे अलग अलग टाइप के होते हैं, ठीक है। इसमें दो चीज़ें होती हैं, जो अर्थ के ऊपर बनते हैं, एक एक्सटर्नल, ठीक है, वो अलग चीज़ें होती हैं जिसको हमने देख लिया एक्सटर्नल क्या क्या बनता है, ठीक है। हम एक्सटर्नल देख के आ चुके हैं, जो वॉल्केनोज बनते हैं वो एक्सटर्नल होते हैं। कई बार जो तुम्हारे हवाई आइलैंड है वो भी तुम्हारे वॉल्केनो से ही इरप्शन, वॉल्केनो का जो इरप्शन है, जो लावा है, उसी से बने होंगे कहीं हद तक, ठीक है। तो और जो तुम्हारा महाराष्ट्र में हमने देखा था, तुम्हारा डेक्कन ट्रैप देखा था, ठीक है, वो तुम्हारा इससे बना है, वॉल्केनिक इरप्शन से बना है, तो वो एक्सटर्नल थे। अब ऐसा भी होता है कि तुम्हारे, ऐसा भी होता है क्या कि वॉल्केनो तुम्हारे के वजह से तुम्हारे पृथ्वी के अंदर कुछ स्ट्रक्चर बन रहा हो? तो हाँ यार, ऐसा भी होता है, ठीक है। तो दो, दो टाइप के तुम्हारे वॉल्केनिक स्ट्रक्चर्स होते हैं। इंट्रूसिव फॉर्म्स मतलब जो अर्थ के अंदर होते हैं, हम उनकी बात कर रहे होंगे, ठीक है। तो यार होता क्या है, तुम्हारे वॉल्केनो सूखेंगे, वो कूल डाउन होंगे, ठीक है, और तुम्हारे डेवलप होंगे इग्नियस रॉक्स में, ठीक है। तुमको ये चीज़ पता है, इग्नियस, इग्नियस रॉक्स अर्थ के अंदर पाई जाती हैं, बाहर निकलती हैं वॉल्केनो के साथ, बाहर भी पाई जाती हैं, मतलब जो रॉक्स पाई जाती हैं वो इग्नियस रॉक्स होती हैं, तुमको पता है, ठीक है। अब कूलिंग, अब देखो नेक्स्ट पॉइंट क्या बोल रहे थे, कूलिंग में take place either on reaching the surface और while the lava is still inside the crustal portion. अब दोनों चीज़ हो सकती है, या बाहर, अब देखो लावा निकल रहा है, कुछ निकल के फूट गया बाहर आके, मतलब कुछ बाहर आ गया और कुछ अंदर ही भी रह गया होगा, ठीक है। ज़रूरी थोड़ा है कि पूरा लावा बाहर आए, कुछ अंदर भी रह गया, तो जो अंदर रह गया उसकी वजह से कुछ लैंडफॉर्म्स बने होंगे। तो अब तुम्हारे इसको डिवीज़न, इस, इसके वजह, इसके वजह से कुछ डिवीज़न होते हैं, उनको देख लो, ठीक है। अगर अंदर कोई स्ट्रक्चर बना तो उसको बोलते हैं हम प्लूटोनिक रॉक्स, ठीक है, और बाहर कुछ बना तो वॉल्केनिक रॉक्स। तो जो वॉल्केनो होते हैं वो तुम्हारे वॉल्केनिक रॉक्स में आते हैं, ठीक है, और जो अंदर बना वो तुम्हारे प्लूटोनिक रॉक्स में आते हैं। तो हम प्लूटोनिक रॉक्स को देख रहे होंगे, ठीक है। The lava that cools within the crustal portion assume different forms, these forms are called intrusive forms. जो अंदर बना तो उसको इंट्रूसिव फॉर्म्स बोलते हैं हम लोग, ठीक है। तो एक बेसिक चीज़ बताई तुमको। देखो जैसे ये बाहर बनी तुम्हें लावा मेश, लावा प्लेट्यू, ठीक है, तुम्हारा वॉल्केनो नेक विथ ये डाइक्स, ये तुम्हारा बाहर बना है, ठीक है। रे-, रेडिंग डाइक्स, ये देखो ये यहाँ पे डाइक्स बाहर भी हैं अंदर भी हैं। तो अभी ऐसा क्यों है ये चीज़ मैं बताऊंगा, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना, डाइक्स और ये भी डाइक्स हैं, ठीक है। तो ये तुम्हारे बाहर वाले स्ट्रक्चर तुमने देख लिए। एक लावा मीसा तुमको नहीं पता लावा मीसा क्या होता है, तो इसको देख लो, ये कॉम्पोजिट वॉल्केनो, ठीक है, इसमें कॉम्पोजिट वॉल्केनो और लेकोलिथ, इसमें भी तुम्हारा रिलेशन होता है, तो फोटो ध्यान में रखना, ठीक है, आगे वैसे मैं दिखा दूंगा। तो लावा मीसा देख लो पहले। लावा मीसा तुम्हारा प्लेट्यू जैसा ही होता है, बस होता क्या यार, ये छोटा स्ट्रक्चर होता है। प्लेट्यू तुमने देखा कि किलोमीटर्स में होता है, बहुत बड़ा होता है। तो जो लावा मीसा होता है वो वैसा ही स्ट्रक्चर होता है, बस साइज में काफ़ी छोटा होता है, ठीक है।
अब बैथोलिथ्स की बात कर लेते हैं हम। बैथोलिथ्स क्या होते हैं? बैथोलिथ्स पहले तुम फोटो में देख लो, ये जो नीचे वाला एरिया है, ठीक है, ये तुम्हारा जो मैग्मा यहाँ पे इकट्ठा हो जाता है, इसको बैथोलिथ्स बोलते हैं हम लोग वैसे, ठीक है। अब क्या है तुम्हारा देख लो, जब तुम्हारा जो मैग्मा है वो क्रस्ट के डीपर लेयर में नीचे जब ठंडा हो जाता है तो उसको बैकोलिथ बोलते हैं हम लोग, ठीक है। ये सरफेस में, सरफेस में दिखते हैं, लेकिन कब दिखते हैं देखो, थोड़ा सा इसके लिए समझना पड़ेगा। ये तुम्हारी अर्थ है, ठीक है, हाँ, अब यहाँ पे नीचे कहीं पे तुम्हारा बैकोलिथ जमा होगा ऐसे, ठीक है। फिर विद टाइम क्या होता है, विद टाइम तुम्हारा ये, ये जो लेयर है ये झड़ती जाएगी। तुमको पता है डेन्यूडेशन प्रोसेस होती है, तुम्हारी अर्थ की जो लेयर है वो धीरे धीरे झड़ती जाती है और नीचे की जो लेयर है वो ऊपर आती जाती है, तो ये झड़ती जाएगी। और ये करोड़ों साल बाद क्या होगा कि ये वाली जो लेयर है, जो ये वाली लेयर है ये तुम्हारे ऐसे टॉप में आ जाएगी। रुको, हाँ, ऐसे ये टॉप में आ जाएगी तुम्हारे ऊपर लेयर अर्थ के, करोड़ करोड़ों साल बाद कैसे टॉप में आ जाएगी, जो ऊपर की लेयर है खुद ही झड़ जाएगी, ठीक है, तो नीचे वाला पोर्शन ही बचेगा, तो ऐसे ऊपर आ जाएगी। They cover large areas and at times assume depth and they may be of several kilometers. They are called granitic bodies. अब ये ग्रेनाइटिक बॉडीज को क्यों बोलते हैं, ये तुम्हारे ग्रेनाइट से बनी रहती हैं, इसमें तुम्हारे अलग अलग टाइप के मटेरियल पाए जाते हैं, इसलिए इसको ग्रेनाइटिक बॉडी बोलते हैं। और ये तुम्हारी किलोमीटर्स में फैली हो सकती है, ठीक है। तुमने ये देखा कि ज़मीन के अंदर ये कितनी लंबी फैली हो सकती है, ठीक है। और ये होते क्या हैं तुम्हारे जब मैग्मा के जो पोर्शन कूल डाउन हो जाते हैं इन एरिया में, वो होते हैं तुम्हारे बैथोलिथ, ठीक है। आगे देखो, ये चीज़ तुमको बताइए, बैथोलिथ्स यहाँ पे होते हैं। ये जब बाहर आ जाते हैं तो ये तुम्हारा ये जो पूरा स्ट्रक्चर है ये तुम्हारा बैथोलिथ्स का ही है, ठीक है। अब इसके बाद लैकोलिथ्स देख लो। लैकोलिथ्स कहाँ पे होते हैं तुम्हारे, ये जो बैकोलिथ्स के ऊपर आओ यहाँ पे, इस टाइप का जो पोर्शन होता है ये लैकोलिथ्स होते हैं, ठीक है। These are the large dome shape intrusive bodies with level base and connected by a pipe like structure from below, ठीक है। तो तुमको इसका स्ट्रक्चर बता दिया जैसा दिख रहा है, एक पाइप लाइन जैसा स्ट्रक्चर होता है, डोम शेप बॉडी होती है ऊपर की, ठीक है। तो ये लैकोलिथ्स होते हैं, इसकी लैकोलिथ्स की पहचान पता चल गई तुम्हारी। और ये रिजेंबल करते हैं किससे, तुम्हारे कॉम्पोजिट वॉल्केनो से, ठीक है। अब देखो मैंने तुमको बताया था फोटो ध्यान में रखना, ये देखो तुम्हारे लैकोलिथ्स, ठीक है, हाँ थोड़ा सा ऐसे डोम शेप्ड, और ये तुम्हारे कंपोजिट वॉल्केनो, देखो ऑलमोस्ट सेम है, बस ये ऊपर है तो ये तुम्हारी वॉल्केनिक फॉर्म है, है ना, और ये तुम्हारा प्लूटोनिक फॉर्म है, प्लूटोनिक रॉक्स बोल दो, ठीक है। तो एक ही चीज़ हो गई। और ये तुम्हारे, ये तुम्हारा डोम शेप होता है, तो ये तुम्हारा डोम शेप ये देख लो, एक इसकी ये प्रॉपर्टी होती है। और जो तुम्हारे कर्नाटका प्लेट्यूज हैं यहाँ पे ये तुम्हारे डोम शेप बॉडीज पाई जाती हैं। वैसे ही कुछ टाइम बाद इस ये भी बाहर आ जाएंगी, क्योंकि मतलब डेन्यूडेशन प्रोसेस होगी, अर्थ की ऊपर की लेयर झड़ेगी और ये नीचे वाली लेयर वापस ऊपर आ जाएगी, ठीक है। तो ये तुम्हारा हो गया। अब अगला है तुम्हारा लैपोलिथ, ठीक है, पैथोलिथ, पैकोलिथ और सिल्स, ठीक है, सॉरी। अब लेपोलिथ क्या होता है यार, देखो तुम्हारा लावा आ रहा है, ठीक है, लेकिन ऊपर की जो लेयर है, ये वाली लेयर मान लो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, बहुत ज़्यादा सॉलिड है, तो इसको ये पेनिट्रेट नहीं कर पाएगा, लेकिन ये जो साइड में लेयर है ये वीक है, तो ये ऊपर ना जाके साइड में से फ्लो होने लगता है, ठीक है। और इस टाइप से जो फ्लो होता है, इस टाइप का जो स्ट्रक्चर बनाता है, ये सॉसर शेप का, इसको सॉसर शेप बोलते हैं, ठीक है, saucer shape concave to the sky body. अब कॉन्केव टू द स्काई, ठीक है, concave to the ground, concave to the sky, ऊपर देख रहा है स्काई को, ठीक है, तो ये concave to the sky body है, ठीक है। मेरा हाथ देखा करो जब मैं बताया करूँ, मैं स्ट्रक्चर समझाने की कोशिश करता हूँ वहाँ पे, भले उतना ज़्यादा समझ ना आए लेकिन फिर भी, ठीक है। तो ये तुमको पता चल गया कि किस टाइप की बॉडी होती है, इसको लेपोलिथ बोलते हैं। अब अगला पैकोलिथ देख लो। पैकोलिथ क्या होता है, तुम्हारे जो सिंक्लाइंस और एंटी सिंक्लाइंस होते हैं, ठीक है, ये तुम्हारा नीचे वाला एंटी सिंक्लाइन और ऊपर वाला सिंक्लाइन, ठीक है। तो एंटी सिंक्लाइन के तुम्हारे बेस में और सिंक्लाइन के तुम्हारे टॉप में ये बॉडी जब तुम्हारा लावा इकट्ठा हो जाता, मैग्मा इकट्ठा हो जाता है, लावा बॉडी के बाहर बनता है, मैग्मा जब इकट्ठा हो जाता है तो इसको बोलते हैं पैकोलिथ, ठीक है। और उसके बाद सिल्स क्या होती हैं, जब तुम्हारे इधर से ऊपर, जब बैकोलिथ के ऊपर ऐसे लावा आता है तुम्हारा, ठीक है, ऐसा मानो नीचे ऐसे लावा आता है तुम्हारे क्रस्ट के जस्ट नीचे, और ऐसे नीचे फैल जाता है ऐसे लंबा लंबा बैकोलिथ की तरह, ठीक है। तो सर जब लंबा लंबा फैल जाता है तो उसको सिल्स बोलते हैं। अगर इसकी थिकनेस ज़्यादा है तो उसको हम सिल्स बोलेंगे, अगर बहुत पतली थिकनेस है तो उसको हम शीट बोलेंगे, ठीक है। अब डाइक्स देख लो, ठीक है। डाइक्स क्या होता है यार, तुम्हारे परपेंडिकुलर फॉर्म में जब लावा इकट्ठा हो जाता है, अब देखो जैसे ऐसे लाइन से आ रहा है, ठीक है, तो अब जैसे लाइन से आया ये, अब लाइन से आके यहाँ पे अटक गया, ठीक है, तो ये जो परपेंडिकुलर बॉडी बनी इसको हम डाइक्स बोलते हैं, ठीक है। तो ये देखो तुम्हारा यहाँ पे ऐसे डाइक्स बन जाता है, कहाँ पे, ये तुम्हारा ये वाला जो पोर्शन है ये डाइक्स है, और ये जब बाहर आ जाते हैं तो ये देखो यहाँ पे भी डाइक्स रहते हैं, ठीक है। तो मतलब वही है, कोई भी बॉडी रहेगी डेन्यूडेशन होगा करोड़ करोड़ों साल बाद, ठीक है, यहाँ पे मैं पाँच साल दस साल की बात नहीं कर रहा हूँ, करोड़ों साल बाद वो ऊपर आ जाएगा और तुम्हारा डाइक बन जाएगा, ठीक है। तो ये तुम्हारे वेस्टर्न महाराष्ट्र में पाए जाते हैं। These are considered the feeders for the eruptions that had led to the development of Deccan traps. ये तुम्हारे डेक्कन ट्रैप्स इन्हीं की वजह से बने हैं, ठीक है। तो ये चीज़ तुम देख सकते हो। तो यार यहाँ पे तुम्हारा चैप्टर हो जाता है पूरा ख़त्म, ठीक है। तो यार एक एक चीज़ समझ ली हमने कि तुम्हारा अर्थक्वेक, तुम्हारा सबसे पहले तो हमने चालू क्या किया था, स्ट्रक्चर ऑफ the earth, तुम्हारा अर्थ का स्ट्रक्चर कैसा है, फिर पता कैसे चले हमने ये बात की थी, तो हमने अर्थक्वेक वगैरह का लगाया था कि जो वेव्स होती हैं उससे हम पता कर सकते हैं कि कैसा है, ठीक है, उससे हमने पता कर लिया। फिर जब लेयर्स होती हैं वो भी तो बताओ, तो उसके हम लेयर्स की बात की थी हमने कि लेयर्स क्या होती हैं, लिथोस्फेयर तुम्हारी, सॉरी तुम्हारी क्रस्ट, मेंटल कोर, फिर हमने उसमें तुम्हारा कोर की जो कोर की है उसकी भी लेयर्स देखी थी, मेंटल की भी हमने लेयर देखी थी, जो अपर मेंटल है उसको क्या बोलते हैं, ठीक है, उसमें डिस्टेंस रेडियस कितना है सारी लेयर्स का हमने ये देखा था। इसके बाद हम आए वॉल्केनिक, जो तुम्हारे वॉल्केनोज होते हैं वो भी है तुम्हारे स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ उसके पार्ट हैं।
तो हम स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ में इसको भी देख रहे होंगे। तो जब हम इसको देखें हम लोग तो फिर वॉल्केनोज क्या होते हैं, उनके टाइप्स क्या होते हैं। तो वॉल्केनिक, जो वॉल्केनिक फॉर्म्स होते हैं तुम्हारे दो होते हैं, एक तुम्हारे जो लैंड के ऊपर होते हैं वॉल्केनिक रॉक्स, जो एक नीचे होती हैं प्लूटोनिक रॉक्स। तो हमें फिर प्लूटोनिक रॉक्स की वजह से जो स्ट्रक्चर बनते हैं उसको देखा। बीच में हमने सुनामी का भी देखा था कि सुनामी की वजह से क्या होता है, अर्थक्वेक आते हैं उनकी वजह से क्या होता है। तो यार हमने एक एक चीज़ कवर कर ली है। इसके बाद भी अगर कोई डाउट होता है तो feel free to ask in comment section, ठीक है। तब तक के लिए यार पढ़ते रहो, इंजॉय करो और बाय।